जय हिंद, वंदे मातरम। बहुत बहुत स्वागत है आपका parcham Classes पर। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं जुलाई मंथ के monthly current affairs का पहला सेशन। पाँच सेशंस की ये सीरीज रहेगी और इसका पहला सेशन है national news और इकोनॉमी या कह लीजिए finance news को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है for all the Competitive exams. मैं संदीप बंसल आपका स्वागत करता हूँ parcham Classes पर। इसके अलावा आपको सब्सक्रिप्शन में मिल जाएगा all YouTube current affair PDFs 2024 की इंक्लूडेड, जिसमें जनवरी टू दिसंबर 2024 की सारी पीडीएफ्स रहेंगी। बेशक वो डेली पीडीएफ्स हों, Daily Current Affair की पीडीएफ्स, वीकली, मंथली, सिक्स मंथ और ईयरली पीडीएफ्स जो है यहाँ पर आपको मिलेंगी। वैलिडिटी है एक साल। इसके अलावा अगर हम बात करें तो हर महीने आपको क्वेश्चन आंसर्स भी मिलेंगे। जो current affairs हम डिस्कस कर रहे हैं इसी के बेसिस पे current affairs के क्वेश्चंस मिलेंगे। 200 प्लस क्वेश्चंस, 12 ई बुक्स जो है आपको मिल जाएँगी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर monthly current affair PDF consolidated PDF English ये भी आपको मिलेगी, जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया। करंट अफेयर रफ्तार annual subscription, current affair headlines, चार ई बुक्स हैं जिसमें मेन हेडलाइंस कवर की जाएँगी। तो ये टॉपिक्स है जैसा कि हम डिस्कस करते हैं, books and authors, appointment, important days, obituary, state news, national news, international news, ये सारी इस तरीके की आपकी हेडिंग्स रहेंगी जिसमें मेन हेडलाइंस हैं। Uh, इसके अलावा PDF bank, PDF of all the YouTube videos यहाँ पर ऐड की गई हैं। 2000 प्लस पीडीएफ हैं जो यूट्यूब पर आपके फ्री सेशंस होते हैं, उनकी पीडीएफ्स को ऐड किया गया है। वैलिडिटी है एक साल के लिए। चलिए तो शुरुआत करते हैं सेशन की। पहला न्यूज है, Prime Minister Narendra Modi inaugurated the 46th session of World Heritage Committee at Bharat Mandapam. Delhi में है भारत मंडपम। uh, तो 46th session World Heritage Committee का ये हुआ। इसमें जनरली क्या होता है, कई बार हम uh, जो कई फैक्ट्स रटते हैं कि जी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स कौन कौन सी है इंडिया में, तो ये डिसाइड कहाँ पर होता है, ठीक है, ये इसी कमेटी में डिसाइड होता है। Session of World Heritage Committee में ही ये डिसाइड किया जाता है कि दुनिया भर की जो साइट्स हैं किसको जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस दिया जाएगा। ठीक है, तो ये कहाँ पर हुआ, ये कमेटी या कह लीजिए इसका सेशन जो है भारत में हुआ। ठीक है जी। So it meets annually and responsible for managing all matters, जैसे मैंने अभी डिसाइडिंग ऑन द साइट्स, कौन कौन सी साइट्स ऐड होनी चाहिए वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में। और ये पहली बार जो है इंडिया इसको होस्ट कर रहा है, इसलिए ये खास हो जाता है। इक्कीस जुलाई से लेकर इकतीस जुलाई तक India is elected to the 21 member World Heritage Committee.
in twenty third general assembly 2021 for a period of four years. ठीक है, तो इसमें लाइक सेट ऑफ नेशंस इसका पार्ट रहते हैं लगभग इस टाइम पीरियड के लिए। ठीक है, पाँच सालों के लिए जो है इसका पार्ट रहते हैं। फोर्थ टर्म है इंडिया की और India will contribute one million dollar. One million dollar कितना होता है? अगर मैं 83 रुपीस का एक डॉलर मानता हूँ तो लगभग 8.3 करोड़ रुपीस। ठीक है, तो इतना जो है इसमें इंडिया कंट्रीब्यूट करेगा यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर में। इसके अलावा अगर हम भारत की बात करें तो इंडिया में जो है 42 प्रॉपर्टीज हैं जो कि वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में हैं, जिसमें 34 कल्चरल साइट्स हैं, सात नेचुरल है और एक जो है मिक्स्ड हेरिटेज साइट है। इस बार खास क्या चीज रही, नॉर्थ ईस्ट इंडिया का हिस्टोरिक मैदाम जो है नॉमिनेट किया गया to enter into UNESCO popular world heritage site. ये जो है इंडिया की forty third world heritage site हो सकती है and North India first heritage to get the status of cultural world status. Director general UNESCO के ऑड्रे ऑज़ले। तो ये जो है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक और इसमें पूरी की पूरी कमेटी में एक और पॉइंट रहा, एडवांस्ड एआर एंड वीआर। ठीक है, आ, कई बार आपने वो देखा होगा, ठीक है, एक पूरा का पूरा इक्विपमेंट है, आँखों पे लगाया जाता है, वर्चुअल रियलिटी जिसे बोला जाता है। तो उससे जो है क्या होगा कि वर्चुअली आप उस जगह को देख सकते हैं। Will offer immense experience of three Indian world heritage sites, तो है उसका आप एक आनंद ले सकते हैं। रानी की वाव बहुत फेमस, पाटन, ठीक है, पाटन गुजरात में कैपिटल हुआ करता था। किस डायनेस्टी, आज का पहला क्वेश्चन, ठीक है, जो बच्चे मेरे साथ monthly current affairs देख रहे हैं उनको पता है कि मैं चार पाँच क्वेश्चन हर सेशन में पूछता हूँ जिसके आंसर्स आप कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखते हैं, जो आपको ढूंढ रहे हैं, काइंड ऑफ आपका होमवर्क है। ठीक है जी, तो ये रानी की वाव जो है ये पाटन है गुजरात, ये एक पर्टिकुलर डायनेस्टी का, ये मेडिवल हिस्ट्री में हम पढ़ते हैं, उसकी कैपिटल थी। ये कमेंट सेक्शन बॉक्स में आप लिखेंगे। Kailash temple at Ellora caves, ठीक है जी, कहां पर है, महाराष्ट्र में। और होशाला टेंपल एट हेलाबिद कर्नाटका, ठीक है। होशाला जो डायनेस्टी के बाद कौन सी आई थी, बहुत very famous, the Vijayanagar empire, ठीक है। तो विजयनगर एम्पायर से पहले कर्नाटक में विजयनगर एम्पायर आया था फोर्टीन सेंचुरी में, थर्टीन थर्टी सिक्स में, उससे पहले होशाला डायनेस्टी थी। चलो, तो ये हो गया आपका। So Maidams of Assam receive prestigious forty third UNESCO world heritage site, जो जस्ट अभी हमने डिस्कस किया। अहोम डायनेस्टी, ठीक है, अहोम डायनेस्टी के क्वेश्चन आपका यूपीएससी का मतलब और भी एग्जाम्स में पूछा गया है। 600 साल तक रूल किया है उन्होंने असम में, माइटी मुगल एम्पायर को हराया अपने समय पे। अब ये क्या खास है इसमें, बेसिकली इसमें क्या होता था कि जो राजा है, ठीक है, ये कई जगह आपको ये थ्योरी मिलती है कि राजा जो है वो भगवान का अंश है, ठीक है, परमात्मा का अंश है, तो उसको एक खास प्रिविलेज दी जाती है उसके लिए, ठीक है। So recognise this, so Out of 386 Maidams explored so far 90 royal burials हैं। मतलब बेसिकली जब दफनाया जाता है तो एक माउंड लाइक स्ट्रक्चर क्रिएट किया जाता है, ठीक है, मतलब एक, एक अपलिफ्टेड स्ट्रक्चर क्रिएट किया जाता है, ठीक है, तो उसको जो है मोदाम कहा गया। So home for spirit tumultus, a mound of earth raised over a grave, ठीक है जी, of Ahom royalty and aristocracy, ठीक है, तो ये आपको कहां पर मिलता है? चराइदेव डिस्ट्रिक्ट में। और ताई अहोम जो कि आए थे आपके थर्टीन सेंचुरी में असम में, और इवेंचुअली जो है लगभग नाइनटीन्थ सेंचुरी तक ये रूल करते हैं, ठीक है जी। चलिए, रूलर्स क्या हैं? डिवाइन ओरिजिन के हैं, ठीक है, डिवाइन ओरिजिन के हैं। ये डिविनिटी वाली थ्योरी आपको कई जगह मिलती है। ओके, नेक्स्ट आपका Humayun tomb museum, country's first sunken museum at the magnificent Humayun tomb complex, UNESCO world heritage site in Delhi. इसके बारे में ये इनॉग्रेट किया गया union culture minister Gajendra Singh Shekhawat. Gajendra Singh Shekhawat इससे पहले सरकार में जल शक्ति मंत्री थे, अब जो है उनको कल्चर मिनिस्टर बनाया गया है। Legacy of Mughal emperor Humayun, ठीक है, बाबर का लड़का या अकबर का पिताजी, ठीक है, इस तरीके से आप देख सकते हैं। Including lesser known facets of his life, heritage of Nizamuddin area जो है पिछले सात दशकों में, सॉरी सेवन सेंचुरीज की बात कर रहे हैं, सात सौ सालों में। Uh, तो the tomb of Humayun was built by his widow Biga Begum, ठीक है जी। सो 1569 70, 14 years after his death. तो ये आपका किसने डेवलप किया है? Aga Khan trust for culture ने, ठीक है जी, इस म्यूजियम को डेवलप किया है और इसमें मैनेज किया जाएगा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। नेक्स्ट है इसमें Akbar emperor silver coins with Allah on one side and Ram on other, ठीक है, 1596 में ये कॉइन्स हैं, उस उनको भी रखा गया है। बहादुर शाह जफर का जो थ्रोन है, ठीक है, वो भी रखा गया और वो सीधा सीधा दर्शाता है कि उसके बाद मुगल एम्पायर खत्म हो गया। खैर उससे 1707 में जब औरंगजेब की डेथ होती है उसके बाद ही हम लेटर मुगल्स या कह लीजिए मुगल्स का डिक्लाइन देखते हैं, बट एक ऑफिशियली, ठीक है, बहादुर शाह जफर तक वो कहानी चलती है, उसके बाद ऑफिशियली भी ये कहानी खत्म हो जाती है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपका राष्ट्रपति Draupadi Murmu appoints new governors in multiple states. अब इसमें नाम एज सच इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि लाइक अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग गवर्नर्स हैं, बट इसमें कुछ जो कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस है वो इंपॉर्टेंट है, वो सीधा सीधा एग्जाम में पूछता है, तो उसको थोड़ा देख लेते हैं। सो गवर्नर ऑफ स्टेट कहां पर दिया गया है? Uh, 153 to 162, part 6 of the constitution. देखो पार्ट 1 पार्ट 2, तो पार्ट 5 है आपका, पार्ट 3 हो गया fundamental rights, part 4 DPSP, part 4 A Fundamental duties part five, union government, फिर स्टेट गवर्नमेंट। तो बिल्कुल सीक्वेंस में चल रहे हैं। तो यहाँ पर पार्ट सिक्स है, there shall be governor for each state, but बाद में इसको बदलाव भी किया गया क्योंकि एक गवर्नर दो या दो से ज्यादा राज्यों का भी हो सकता है। ठीक है, जनरली क्या होता है जब किसी का देहांत हो जाता है तो साथ वाले जो राज्य का गवर्नर होता है उसको एडिशनल चार्ज दे दिया जाता है, या फिर एज एन एडमिनिस्ट्रेटर चार्ज दे दिया जाता है गवर्नर को। जैसे पंजाब के गवर्नर को चंडीगढ़ का एज एन एडमिनिस्ट्रेटर बना दिया। तो इस तरीके की चीजें आपको देखने को मिलती है। Executive power of the state, ये सारी यहाँ पर है। गवर्नर का ऑफिस कितना, पांच साल का होगा, पर जो है governor shall hold office during the pleasure of the president, ये भी है। ठीक है, सिर्फ फोन करना है, आ जाइए वापस, कोई मतलब उनको हटाने का कोई इंपीचमेंट प्रोसेस नहीं है, कोई रिमूवल प्रोसेस नहीं, सिंपली ठीक है एट will उनको हटाया जा सकता है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो दो ही चीजें हैं, आप भारत के नागरिक होने चाहिए और आप जो है आपकी उम्र पैंतीस साल से ज्यादा होनी चाहिए, मतलब मिनिमम थर्टी फाइव ईयर्स होनी चाहिए। उसके अलावा you should be qualified to become a member of legislative assembly, qualified to become, ठीक है, नॉट नेसेसरली एमएलए हो। ओके, नेक्स्ट आता है parliament session conclude that both the house adjourn sine die. ठीक है, एडजर्न सिने डाई मतलब without giving further date. Adjourn हो गया, स्थगित हो गया, पर कोई कब असेंबल होगा, रीअसेंबल होगा, दोबारा से मीटिंग होगी, उसकी कोई डेट तय नहीं की गई, तो उसको बोला जाता है एडजर्न सिने डाई। ठीक है, तो जनरल इलेक्शंस एटीन्थ लोकसभा, नई लोकसभा बनी, फर्स्ट लोक session of Lok Sabha, two sixty fourth session of Rajya Sabha was were called from 24th and 27 June respectively, और लोकसभा एडजर्न की गई सेकंड जुलाई को। ठीक है, ये डेट्स इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पर जो ये एडजर्न सिने डाई है ये कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए। ठीक है जी, ये पावर किसके पास होती है? ये पावर होती है presiding officer of the house. देखो एक बेसिक सा इसमें कंसेप्ट रखना क्योंकि कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं। सेशन की शुरुआत, ठीक है, जैसे बजट सेशन है, मानसून सेशन है, विंटर सेशन है, बीएमडब्ल्यू, बजट, मानसून और उसके बाद विंटर सेशन। तो ये सेशन की शुरुआत और आखिरी ये प्रेसिडेंट करता है। डे टू डे जो प्रोसीडिंग्स होती हैं उनको प्रिजाइडिंग ऑफिसर देखते हैं, जैसे स्पीकर हैं और दूसरी तरफ चेयरपर्सन है, ठीक है, chair, chairperson of Rajya Sabha. India ने तीन क्रिमिनल लॉज को अडॉप्ट कर लिया है with effect from July one. India ने रिप्लेस किया, ठीक है, अपने पुराने कॉलोनियल लॉज को with a set of three new penal laws. देखिए, कई बार ये चर्चा की जाती थी कि इंडिया के जो लॉज हैं, ठीक है, जो कह लीजिए पीनल लॉज हैं, वो काफी पुराने हो चुके हैं, उनमें बहुत सारी चीजें नहीं हैं, ठीक है, बदलाव करने की जरूरत है, क्योंकि ये ब्रिटिश माइंडसेट से बनाए गए थे, ठीक है, दो we continue that, उसमें अमेंडमेंट्स होती गई, बट अब लगा कि अब इसको रिप्लेस करने की जरूरत है।
अब थोड़ा सा फंडामेंटली ये चीज समझ लो कि बहुत सारी चीजें हैं जो नहीं थी, एग्जिस्ट ही नहीं कर रही थी आज से साठ साल पहले, सत्तर साल पहले, सौ साल पहले। आ, क्या साइबर क्राइम जैसी कोई चीज थी? ठीक है जी। अच्छा, उस समय पर जो सिडिशन था वो बहुत इंपॉर्टेंट था, राजद्रोह, ठीक है। अब क्या वर्ड उसको किया गया? राष्ट्रद्रोह। तो राजद्रोह और राष्ट्रद्रोह दोनों अलग अलग चीजें हैं। तो ऐसे बहुत सारी चीजें हैं, इनको एक बार देख लेते हैं। थोड़ा इंपॉर्टेंट है, खासकर यूपीएससी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। Okay, so first introduced by centre in August 2023, ठीक है जी। फिर उसको जो है कह लीजिए 30 मेंबर पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी के पास भेजा गया, उन्होंने इसको रिव्यू किया। और अब देखो क्या रखा गया, retention and incorporation of offences. कुछ ऑफेंसेस हैं, मर्डर, असॉल्ट ऑब्वियसली, ठीक है, इनको रखा गया, causing hurt while incorporating new offences like organised crime. अब ये सारी चीजें डिफाइन नहीं थी पहले, ठीक है, तो इनको थोड़ा सा डिफाइन किया गया है, टेररिज्म को डिफाइन किया गया है, यूएपीए की डेफिनेशन ली गई है। यहां पर लाइक कहा गया है कि कोई भी एक्ट जो थ्रेटन करता है देश की एकता को, एक इंटीग्रिटी को, and causing terror among the populace, मतलब एक लोगों में आतंक क्रिएट करना, वो टेररिज्म कहा गया। उसके अलावा those who conspire और फैसिलिटेट टेररिस्ट एक्ट, ठीक है, उनको भी पांच साल की सजा दी जाएगी। और उसके अलावा ऑर्गेनाइज्ड क्राइम जैसे कि किडनैपिंग है, एक्सटॉर्शन है, संगठित मतलब एक पूरा का पूरा ऑर्गेनाइजेशन बनाकर जो है आप जब एक क्राइम कर रहे हैं ग्रुप बनाकर, फाइनेंशियल स्कैम्स हो गए, साइबर क्राइम्स हो गए, ठीक है, मॉब लिंचिंग, इसमें जो है बहुत क्लियरली इसको डिफाइन किया गया, जिसमें पूरी भीड़ जो है उग्र होकर किसी व्यक्ति को मार देती है on the basis of race, नस्ल के आधार पर, जाति के आधार पर, ठीक है। Punishable offence carrying the life imprisonment और डेथ पेनल्टी। उसके अलावा सेक्सुअल ऑफेंसेस अगेंस्ट वुमेन, इसमें कुछ चीजें और बदली गई हैं, जैसे कि raises the age threshold for gang rape victims to be classified as major from 16 to 18 years. देखो इससे अब आप कहेंगे अच्छा फिर टिल 18 इयर्स क्या होगा, वो पॉस्को एक्ट है, prevention of sexual acts against the children, जो बच्चों को लेकर है पॉस्को एक्ट, ठीक है जी। नेक्स्ट आता है सिडिशन, जैसे मैंने आपको बताया राजद्रोह और राष्ट्रद्रोह। राजद्रोह हो गया कि सरकार के खिलाफ आप बोल रहे हो, कह रहे सरकार के खिलाफ बोल सकते हैं। ये इसको लेकर काफी बार बहुत सारी जजमेंट्स आई कि ये सिडिशन जो है अंग्रेजों के समय का लॉ है, इसको हटाया जाना चाहिए। फाइनली दो इसको लेकर भी क्रिटिसिज्म हो गई है कि थोड़ा डेफिनेशन वेग है, ठीक है, पर उस पर नहीं जाऊंगा, फिर वो डिटेल में हो जाएगा सेशन। हमें बस यहाँ पे हमें थोड़ा ब्रीफली समझना है कि क्या क्या चीजें हैं। Death by negligence, so Bharatiya Nyaya Sanhita elevates the punishment for causing death by negligence from two years. जैसे अभी रिसेंटली हमने देखा है बहुत सारे केसेस आए, ठीक है, रैश ड्राइविंग के, ठीक है, कि जी बड़े घर का लड़का है जी, दारू पी के, शराब पी के, ठीक है, गाड़ी चढ़ा दी, दो चार लोगों की डेथ हो गई है, तो इस तरीके के केसेस काफी रिसेंटली आपने देखे होंगे। तो ऐसे केसेस में सख्ती से डील किया जाए, ठीक है। और however it stipulates the doctors if convicted, ठीक है जी, will still face the lower punishment of two years imprisonment. तो अलग-अलग कैटेगरी ऑफ कह लीजिए जो भी उस क्राइम को करने वाले हैं उनको सजा दी जाएगी। ओके, हाँ, इसमें एक और खास बात है, कम्युनिटी सर्विस की भी एज अ पनिशमेंट लिया गया। जो मान लो जो माइनर क्राइम्स हैं उसके लिए कम्युनिटी सर्विस, जैसे गुरुद्वारे में जाकर, मंदिर में जाकर या कोई भी रिलीजियस प्लेस में जाकर आप <clears throat> कम्युनिटी सर्विस करते हैं, उस तरीके की पनिशमेंट भी दी जा सकती है, ठीक है जी। So maximum prison penalty for hit and run is ten years. Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita, ठीक है जी, इसमें बेसिकली जो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, तो वो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड क्या है, प्रोसीजरल लॉ है कि प्रोसीजर क्या फॉलो किया जाएगा जब कोई व्यक्ति कोई क्राइम होता है तो पूरा का पूरा प्रोसेस क्या होगा, उसको लेकर यहाँ पर बातचीत की गई है, ठीक है। इसमें भी बहुत सारी चीजें बदलाव की गई हैं। इसका मेन अगर हम क्रक्स निकालें, क्रक्स ये है कि हम कई बार कहते हैं कि जी ये केस 20 साल से चल रहा है, 30 साल से चल रहा है, कुछ केस उससे भी पुराने हैं, तो लगभग 4 करोड़ केसेस पेंडिंग है इंडियन कोर्ट्स में। तो ये हमेशा से एक इंडियन जुडिशियल सिस्टम पे कह लीजिए एक क्वेश्चन मार्क रहता है। उस प्रोसेस, अब जुडिशियल अगर आप सिस्टम से पूछेंगे तो वो कहते हैं कि जी प्रोसेस है, हम तो प्रोसेस फॉलो कर रहे हैं, अगर नहीं करेंगे तो फिर वो अगेंस्ट द लॉ हो जाएगा। तो ये प्रोसीजरल डिफिकल्टी को सुधारना ही एक बहुत बड़ा चैलेंज है, वो चीज यहाँ पर करने की कोशिश की गई है, ऐसा कहना है सरकार का। चलिए, सो मेडिकल एग्जामिनेशन, ठीक है जी, यहाँ पर जैसे कि पहले ये था कि आ, सिर्फ जो sub inspector rank, minimum sub inspector rank officer होना चाहिए, अब यहाँ पर कहा गया कि कोई भी पुलिस ऑफिसर हो सकता है, तो थोड़ा इजी हो गया है। आ, उसके अलावा alter rules for under trials, कई बार ये कहा गया कि जो अंडर अंडर ट्रायल्स होते हैं जिन पे अभी जो अभी कन्विक्टेड नहीं है, ठीक है, एक्यूज्ड है, मतलब जिन पे अभी आरोप साबित नहीं हुआ है, तो उनको भी, वो भी लंबे समय तक जेल में रह रहे हैं। मतलब जितनी मान लो उस पर्टिकुलर क्राइम के लिए सजा तीन साल है, वो दो साल से जेल में चल रहा है। तो ये इसको लेकर भी पीआईएल हुई कई बार, ठीक है। तो ये कहा गया कि उसको लेकर रूल्स हैं वो बदले गए। Restricting release on personal bond on those accused in severe offences. Severe offences में अगर कोई है तो वो पर्सनल बॉन्ड देकर छूट नहीं सकता है, उन उनके लिए थोड़ा स्ट्रिक्ट किया गया है। फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन फिक्स मैंडेटरी की गई है, जिसमें भी सजा सात साल से ऊपर है, ठीक है, जो जनरली सीवियर ऑफेंसेस, ठीक है, आते हैं, uh, उनमें फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन को फिक्स किया गया है। सैंपल कलेक्शन, यहाँ पर extend the power to collect finger impressions, voice samples, तो थोड़ा सा इन्वेस्टिगेशन को ज्यादा टेक्नोलॉजी बेस्ड बनाया जाए।
ठीक है, टाइमलाइंस तय की गई हैं, खासकर सेक्सुअल असॉल्ट के केसेस में, ठीक है जी। और उसके अलावा zero F I R, zero F I R होता है कि कई बार आपने लाइक मूवीज में, पुरानी मूवीज में खासकर देखा होगा कि ये हमारे थाने का केस नहीं है, ठीक है, तो ये सारी चीजें नहीं चलेगी। ये खैर पहले से भी था, ऐसा नहीं कि अब किया गया है, पहले से भी था कि आप किसी भी थाने में जाकर अपनी रिपोर्ट दर्ज करा सकते हैं, एफआईआर करा सकते हैं, ठीक है, और उस थाने को वो एफआईआर दर्ज करनी पड़ेगी। फिर उसके बाद उसकी ड्यूटी होगी कि जो कंसर्न्ड थाना है उसको वो भेजेगा, मतलब उसको उसके बारे में बताएगा, ठीक है, उस एफआईआर को ट्रांसफर कर देगा। आपको जाने की जरूरत नहीं है कि भाई सिंस वो आपकी ज्यूरिसडिक्शन उस पर्टिकुलर थाने में पड़ते तो आपको उस थाने में जाने की जरूरत, आप कहीं पे भी जा सकते हैं। और इसके लिए टाइम फिक्स कर दिया गया है कि 24 घंटे के अंदर अंदर ये एफआईआर जिस ज्यूरिसडिक्शन में, जिसके क्षेत्राधिकार में है उसमें पहुंच जानी चाहिए, ठीक है। तो ये छोटे छोटे बदलाव किए गए हैं, प्रोसीजरल चेंजेस किए गए हैं। उसके अलावा आपका भारतीय साक्ष्य अधिनियम, साक्ष्य है ना, बेसिकली एविडेंस, ठीक है, एविडेंस, तो एविडेंस को लेकर बहुत सारी चीजें हैं। देखो पहले क्या था कि जो इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस हैं, आज के समय पर इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। किसी भी व्यक्ति के बारे में सबसे पहले उसकी मोबाइल फोन से उसका चैट, उसका ईमेल, उसकी लोकेशंस, पिछले मतलब क्राइम सीन पे उसकी लोकेशन क्या थी, ये सारी चीजें तो सबसे पहले चेक की जाती हैं, ठीक है। तो ये इनको थोड़ा एडमिसिबल बनाना, पहले क्या था इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस को लेकर, अच्छा फिर उसमें छेड़छाड़, वो सारे चीजें जो है यहाँ पर तय की गई हैं। तो इसमें प्राइमरी सेकेंडरी एविडेंस, एविडेंस में पहले भी इंडियन एविडेंस एक्ट में कैटेगरीज होती हैं, ठीक है, जो भी आपके जो एविडेंस होता है उसकी कैटेगरीज होती हैं, ठीक है, कि ये सबसे पहले इसको माना जाएगा इस एविडेंस को, ठीक है, इस एविडेंस की वैल्यू उतनी नहीं है, ठीक है, तो वैल्यू के अकॉर्डिंग आप ऐसे समझ लो सिंपल भाषा में कि उसके अकॉर्डिंग इसको कैटेगराइज किया जाता है, ठीक है जी। So oral and written admissions, uh, electronic provisions of oral evidence enabling witnesses, accused individual victims to testify through electronic means. अब ये नहीं है कि जनरली हमेशा से क्या कहा जाता है कि जी कोर्ट का प्रोसेस ही इतना मुश्किल है, कोई व्यक्ति डेलिबरेटली नहीं जाना चाहता, मतलब कोर्ट में कि कोर्ट कचहरी का चक्कर में क्यों पड़ना, तो इलेक्ट्रॉनिक मीन्स है, मतलब वो जरूरी नहीं है कि उसको थाने में या जहां अपनी स्टेटमेंट देनी है वहां जाना पड़े, ठीक है, वो घर पे बैठ के इलेक्ट्रॉनिक मीन से भी अपनी स्टेटमेंट दे सकता है। तो इससे क्या होगा, थोड़ा इजी हो जाएगा चीजें, ठीक है। Okay, admissibility of electronic records, ठीक है, ये सारी चीजें यहाँ पर रखी गई हैं। ओके, सो थोड़ा सा जल्दी से इसको देख लेते हैं। Uh, 1860 2023 drafted during British colonial rule, ये इंडिपेंडेंट इंडिया, आर्काइक इंग्लिश, ठीक है, थोड़ा सिंप्लीफाइड लैंग्वेज यूज करने की कोशिश की गई है। एक पाँच सौ ग्यारह सेक्शन हैं, तीन सौ अट्ठावन सेक्शन हैं, ठीक है, sedition, section on sedition, national security, यहाँ पर फोकस किया गया नेशनल सिक्योरिटी पे, साइबर क्राइम पे। साइबर क्राइम जैसी तो चीज ही नहीं थी ना पहले, तो ये तो अब आई है, ठीक है। So outdated in definition, limited recognition of modern crimes. अब यहाँ पर साइबर स्टॉकिंग, डिजिटल हरासमेंट, ठीक है, जो ट्रॉलिंग होती है, ठीक है जी। uh, अभी रिसेंटली मेरी वीडियो में इसने कहा कि आप आइडियो मतलब अपने कुछ आइडियोलॉजी बताते हैं, तो मैंने पूछा कि भाई कौन से लेक्चर में कहाँ पर, थोड़ा स्पेसिफिक करो, ठीक है, तो मैं उसका एक्सप्लेनेशन दे सकूँ। ही डिडंट रिप्लाई। एनीवेज, तो ये क्या है, ये भी एक तरीके से डिजिटल हरासमेंट। आप पब्लिक में है तो be ready for that, but it is taking a huge mental toll on lot of people, ठीक है। So certain section gender specific, more gender neutral provisions. तो यहाँ पर साइबर uh, क्राइम जैसे मैंने आपको मिनिमल मिनिमल रेफरेंसेस, यहाँ पर आपको काफी ठीक ठाक इसका रेफरेंस मिलता है। तो ये सारी चीजें जो है यहाँ पर, लाइक अगेन इकोनॉमिक ऑफेंसेस, बड़ा एक आज के समय पर बहुत बड़ा कह लीजिए कैटेगरी बन चुका है, खासकर ये साइबर फ्रॉड्स कि जी आपका क्रेडिट कार्ड ऐसा हो गया है, उसका पिन चाहिए, ये सारी चीजें भी डिफाइन की गई है। होमोसेक्सुअलिटी हटा दिया गया है क्योंकि सेक्शन 377 था, उसको इलीगल घोषित किया कोर्ट ने, तो वो उसको नहीं रखा गया है। Blasphemy strict provisions, more balanced approach रखी गई है। मैरिटल रेप नॉट रिकॉग्नाइज्ड, यहाँ पर रिकॉग्नाइज किया गया, ठीक है। इंप्लीमेंटेशन मैकेनिज्म, फिर उसके बाद देखो एक होता है जस्टिस सिस्टम, यहाँ पर रिफॉर्मेटिव जस्टिस सिस्टम है, एक होता है punitive justice system, an eye for an eye, कि इसने मारा मैं भी मारूंगा। एक होता है रिफॉर्म करना, ठीक है, कि इसको क्राइम और क्रिमिनल आर डिफरेंट, क्रिमिनल को अगर हम रिफॉर्म करें और उसको फिर दोबारा से मेन स्ट्रीम सोसाइटी का पार्ट बना सकते हैं। चलो बहुत डिटेल में हमने इस पर डिस्कशन कर ली। रणबीर सिंह कमेटी इस पे रही है, ठीक है जी, professor Ranbir Singh, former vice chancellor of National Law University Delhi. और उसके अलावा Madhav Menon committee criminal justice reforms में, और मालीमठ कमेटी, और ये भी आपकी chief justice of Karnataka and Kerala high court रहे हैं, ठीक है, उनकी। नेक्स्ट आता है telecommunication act 2023, so was passed by the parliament in December 2023। So इसका एम क्या है, कंसोलिडेट करना लॉस को, expansion and operation of telecommunication services. इसमें एक और इंपॉर्टेंट चीज की गई है, USOF, universal service obligation fund को रीनेम किया गया है भारत निधि। अब ये क्या होता है यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड, इस पे क्वेश्चन भी पूछा गया है। ये होता है बेसिकली टोटल रेवेन्यू का, जो टेलीकम्युनिकेशन कंपनी है उसके रेवेन्यू का पांच परसेंट सरकार निकाल के अलग कर लेती है for the development of telecommunication services in far flung areas, जैसे कि नॉर्थ ईस्ट के एरियाज हो गए, जो uh, कह लीजिए एक्सट्रीमिस्ट एरियाज हैं, ठीक है, नक्सल प्रभावित क्षेत्र हैं उनमें, तो इन एरियाज में टेलीकॉम सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए। You would be amazed to know कि हम कहते हैं जी फोर जी तो हो ही गया है, ठीक है, और कई मेट्रो सिटीज में फाइव जी भी है, कई जगह आज भी इंडिया में थ्री जी ही है, थ्री जी की चल रहा है अभी, अब हम कहीं आगे सिक्स जी की भी बात करने लगे हैं, ठीक है, तो बहुत सारे एरियाज ऐसे हैं जिनमें थ्री जी ही चलता है, तो उन एरियाज में फोर जी आए, आगे फाइव जी भी आए, ठीक है जी। तो ये होता है आपका। उसके अलावा national security, again very similar to what we have just seen के भारतीय न्याय संहिता आया, ठीक है, जो तीन नए कानून आए, उसी की कड़ी में आप इसको भी देख सकते हैं, क्योंकि telecommunication has become a very important thing. कहा भी जाता है आज के टाइम पे कि आपसे ज्यादा आपके बारे में आपका मोबाइल फोन जानता है, ठीक है। मोबाइल फोन किसी का देख लीजिए, मतलब पर्सनैलिटी का एक अच्छा सा आइडिया हो जाएगा, ठीक है। चलो, तो इसमें चेयरपर्सन, मेंबर ऑफ ट्राई, ठीक है, ये सारी चीजें दी गई। डिजिटल भारत निधि, ये मैंने आपको काफी डिटेल में बता दिया है। और नेक्स्ट आता है आनंद मैरिज एक्ट, ठीक है जी। देखिए, जो भारत में जो सिख कम्युनिटी है उसकी जो मैरिजेस हैं वो रिकॉग्नाइज होती थी after independence under the Hindu marriage act. Anand marriage act जो है वो देता है एक स्पेशल एक्ट या कह लीजिए separate act for the recognition of marriages Sikhs के लिए, ठीक है। So national commission for minorities held a video conference 18 states और यूटीज के लिए to discuss the implementation and registration of Sikh marriages under the Anand marriage act, ठीक है। अब इसमें बेसिकली क्या हुआ था कि ये एक्ट पास किया गया और स्टेट्स को कहा गया कि आप अपने रूल्स फ्रेम कीजिए कि आपके कह लीजिए आपकी स्टेट्स में जो भी सिख पॉपुलेशन है उनकी जो मैरिजेस हैं जो रजिस्टर होंगी वो आनंद मैरिज एक्ट में होंगी। सो रिपीट, अब यहाँ पर मेघालय, झारखंड और महाराष्ट्र ने कहा है कि उन्होंने लाइक इंप्लीमेंट करना शुरू कर दिया है। कुछ राज्यों ने कहा है कि हमें कुछ समय और चाहिए। अगर अच्छा इसके बारे में थोड़ा सा देखें तो नाभा, अगर आप पंजाब में पटियाला, आई होप बहुत लोगों ने सुना होगा, उसके पास में एक जगह है नाभा, तो वहां के जो राजा थे रिपुदमन सिंह, उन्होंने ये आनंद मैरिज एक्ट जो है ड्राफ्ट करवाया था बाब, बाबा भाई कान सिंह नाभा से, ठीक है जी, उन्नीस सौ आठ में। तो उसको बाद में ब्रिटिशर्स ने ब्रिटिश काउंसिल इन 1909, 1909 में मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स है ना, तो उसमें जो है इसको पास किया गया था, बट आफ्टर इंडिपेंडेंस इसको डिसकंटिन्यू किया गया। सिक्स की जो मैरिजेस हैं वो हिंदू मैरिज एक्ट में रजिस्टर की जाते थे, ठीक है। अब कहा गया कि दोबारा से अलग से एक एक्ट बनाया गया है, ठीक है। चलो नेक्स्ट आपका the project title Asmita augmenting study materials in Indian languages through translation and academic writing launch. इसकी सिंपल सी कहानी है, देखो एक अस्मिता तो हो गया कि मेरी अस्मिता, ठीक है। दूसरी चीज है कि हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा इंग्लिश लैंग्वेज बेस्ड है। अच्छा, इंग्लिश के बाद दूसरा नंबर आता है हिंदी का। रीजनल लैंग्वेजेस में बहुत कम आपको लिटरेचर या मतलब बहुत कम नॉलेज मिलेगी। अब उसको ट्रांसलेट कराना, और वो आज के समय पर with the help of technology it becomes very easy also. So Ministry of Education and University Grants Commission launched a project to develop 22,000 books in 22 scheduled languages in the next five years. So it's a collaborative effort of UGC, Bharatiya Bhasha Samiti और एक हाई पावर्ड कमेटी है अंडर द मिनिस्ट्री ताकि इंडियन लैंग्वेजेस को प्रमोट किया जा सके, ठीक है। कुल मिला के बाईस हजार किताबें जो हैं अगले पांच साल में ट्रांसलेट करनी, ठीक है। So that was the idea. तो इसको नाम दिया गया है बहुभाषा शब्दकोश, सिंगल पॉइंट रेफरेंस होगा for all the words in the Indian languages and their meanings. आज के टाइम पे आप गूगल ट्रांसलेट पे जाइए, वहां पर भी वो चीजें आपको मिलती है। कुछ वैसे ही जो स्पेसिफिक बुक्स को ट्रांसलेट करने की बात की गई है। नेक्स्ट आपका government launches model skill loan scheme to provide education and upskilling opportunities to 25,000 youngsters. तो 25,000 यंगस्टर्स को लोन दिया जाएगा फॉर अपस्किलिंग। अब ये 25,000 नंबर बहुत कम नहीं है भारत की पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग, कम है, बट इसमें वो स्किल्स की बात की गई है जो बहुत लाइक हाई एंड स्किल्स हैं, ठीक है जी। तो उनको बच्चों को जो है क्या किया जाएगा, उनको लोन दिया जाएगा। सो, जिसमें कई सारी नॉन banking फाइनेंशियल कंपनीज होंगी, scheduled banks, rural banks added to this, और इसके लिए अलग से जो है प्रावधान रखा गया है। पहले जो ये लिमिट थी इस स्कीम में वो डेढ़ लाख रुपए थी, अब वो बढ़ाकर साढ़े सात लाख कर दी गई है, ठीक है, प्रैक्टिकली फाइव टाइम्स कर दी गई है। सो इंश्योरिंग के जो एस्पायरिंग कैंडिडेट्स हैं फाइनेंशियल सपोर्ट उनको मिलती रहे और वो जो स्पेसिफिक कोर्सेज हैं, एडवांस्ड लेवल स्किल कोर्सेज हैं, उनको वो एक्सेस कर सके, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट आपका नीति आयोग टू लॉन्च संपूर्णता अभियान, ठीक है, संपूर्णता कंप्लीट, ठीक है। तो ये क्या है, थ्री मंथ कैंपेन है, saturation of six key indicators in the aspirational districts. अच्छा ये एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स क्या है? अच्छा पहले ना एक टर्म होता था बैकवर्ड रीजनल डेवलपमेंट प्रोग्राम, ठीक है, बैकवर्ड रीजन्स, ठीक है, मतलब सरकार ने देखा कि भाई जैसे इंडिया में मान लो फॉर एग्जांपल 700 प्लस डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ये डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो थोड़े पिछड़े हुए हैं, पिछड़े हुए हैं मतलब बहुत सारे इंडिकेटर्स में, health, education, GDP per capita, इस तरीके से। तो अब ये देखा गया, अब इसको थोड़ा नाम चेंज किया गया कि बैकवर्ड से थोड़ा एक स्टिग्मा लगता है कि पिछड़ा हुआ है, ठीक है, जैसे मैं पिछड़ा बोला तो बहुत सारे लोगों को लगा मतलब ये थोड़ा अच्छा टर्म नहीं है, तो इसको एस्पिरेशनल कहा गया कि हाँ ये आगे बढ़ना चाहते हैं, इनमें एस्पिरेशन है, ठीक है। पहली बात तो ये थोड़ा सा एक बेसिकली माइंड शिफ्ट की बात की गई। दूसरा जो है, ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं इनमें कुछ इंडिकेटर्स तय किए गए, ठीक है, इंडिकेटर्स मानक तय किए गए, क्राइटेरिया तय किए गए। क्राइटेरिया मतलब क्या होता है, जैसे कि भाई जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको एंटी नेटल केयर मिल रही है within the first trimester, ठीक है, मतलब थ्री ट्राइमेस्टर, नौ महीने में पहले ट्राइमेस्टर में उनको अपनी प्रेगनेंसी का पता लग रहा है और उनको हेल्प मिल रही है सरकार के द्वारा, ठीक है। डायबिटीज, हाइपरटेंशन, जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन मिल रहा है, सॉइल हेल्थ कार्ड जनरेटेड। तो ये सारी चीजें क्या होंगी, इससे आप देखो हेल्थ हो रही है, इंप्रूव हो रही है, ठीक है, इसमें किसानों का बेनिफिट हो रहा है, तो सीधा, और बच्चों का जब कह लीजिए माँ के न्यूट्रिशन पर फोकस किया जाएगा तो ऑटोमेटिकली बच्चे के न्यूट्रिशन पे भी फोकस होगा, ठीक है जी।
नेक्स्ट आ गया आपका सिक्स की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स में एंटीनेटल केयर, ये हमने, हाँ, चिल्ड्रन फुली इम्यूनाइज्ड, ठीक है, ये नौ से ग्यारह महीने तक सारे बच्चे बिल्कुल कंप्लीटली इम्यूनाइज, इम्यूनाइजेशन होना चाहिए। Soil health card, functional जो है electricity at the secondary level, schools में बिजली हो, ठीक है, टेक्स्ट बुक्स बच्चों को मिल जाएं जब सेशन शुरू हो तो पहले ही महीने में बुक्स मिल जाएं, ठीक है, तो ये भी एक बड़ा चैलेंज है, कई कई महीनों बाद जाके बुक्स मिलती हैं। तो छोटी छोटी चीजें जो है इंप्लीमेंट करना। नेक्स्ट है आपका ministry of statistics and programme implementation launched e Sankhyaki portal for enhance data access. ये आज के समय पर डाटा साइंस, डाटा कलेक्ट करना, ठीक है, एनालाइज करना, तो ये आपका ministry of statistics and programme implementation का एक कह लीजिए खास काम है, बड़ा स्पेसिफिक काम है। सो, ये पोर्टल लॉन्च किया गया है by the chairperson of sixteen finance commission doctor Arvind Panagariya. तो सीधा सीधा तो एक ये फैक्ट बनता है आपका, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। uh, ये क्या करेगा, रियल टाइम इनपुट देगा प्लानर्स को, पॉलिसी मेकर्स को, रिसर्चर्स को, ठीक है, एंड पब्लिक एट लार्ज को। और उसके अलावा जो है comprehensive data management sharing system for the ease of dissemination of official statistics in the country. मतलब कुल मिला के डाटा अवेलेबिलिटी को इजी करना for researchers, for policy makers, for public at large, ये इसका मकसद है। नेक्स्ट आपका food safety and standards authority of India proposal to display nutritional information regarding total sugar, salt and saturated fat. देखो आजकल ये काफी ज्यादा, अगर आप सोशल मीडिया को फॉलो करते हैं, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, इस पे न्यूट्रिशन को लेकर काफी ज्यादा चर्चा चल रही है कि जी ये खाने में इतना शुगर है, इतने चम्मच चीनी है, ये जो healthy so called healthy food है वो हेल्दी नहीं है। तो इसको लेकर थोड़ा सा कह लीजिए food safety and standards authority of India भी थोड़ा जागा। उन्होंने कहा कि आपको बहुत स्पेसिफिकली मेंशन तो होता ही है, आप बोल्ड में मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है, कि क्या क्या चीजें हैं, मतलब शुगर कितना है, सॉल्ट कितना है, सैचुरेटेड फैट्स कितना है, ताकि आपको एज अ कंज्यूमर, हम सबको एज अ कंज्यूमर पता लग सके कि भाई ये खाना है या नहीं खाना है, या मतलब हमारे, हमें उसके रिस्क जो है पता होने चाहिए, ठीक है। तो बोल्ड लेटर्स में ये लिखा जाना चाहिए, ठीक है जी। अपूर्वा चंद्रा जो है चेयरपर्सन है। नेक्स्ट आपका G Kishan Reddy launches novel initiative for rewarding mains aspirant national civil services examination Nirman portal. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, खासकर बहुत सारे जो बच्चे इस सेशन को सुन रहे होंगे वो भी हो सकता है depending upon the like eligibility criterias वो इसमें फॉल करें। So Union Minister for Coal and Mines G Kishan Reddy noble initiative for rewarding mains aspirant civil services examination. ये बेसिकली एक CSR corporate social responsibility programme है कोल इंडिया लिमिटेड, जो कि एक सरकारी कंपनी है कोल इंडिया लिमिटेड। उन्होंने कहा है कि हमारे जहां जहां पर वो ऑपरेशंस उनके चल रहे हैं, ठीक है, वहां वहां पर लगभग 39 ऑपरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहां पर सीआईएल कोल इंडिया लिमिटेड काम करता है। वहां पर जो बच्चे होंगे, जो क्वालिफाइड बच्चे होंगे, उनको एक लाख रुपया अगर उन्होंने प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन क्लियर किया, विद उनके एनुअल फैमिली इनकम आठ लाख से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, and belonging to schedule caste, schedule tribe, female और थर्ड जेंडर, ठीक है, जो कि परमानेंट रेजिडेंट्स हैं of any of these 39 operational districts of CIL, ठीक है। तो एक लाख की सीधा सीधा मदद मिल सकती है ताकि वो अपने मेंस एग्जामिनेशन की तैयारी कर सके। नेक्स्ट आता है ministry of culture initiates project Pari for the forty six world heritage committee meeting. तो पर, परी क्या है? पब्लिक आर्ट ऑफ इंडिया, ठीक है, पब्लिक आर्ट ऑफ इंडिया। देखो दुनिया के बहुत सारे देशों में जब हम जाते हैं ना, तो उनके जो जो पब्लिक प्लेसेस हैं, ठीक है, पब्लिक प्लेसेस में ना बहुत सारी पब्लिक आर्ट्स हैं। पब्लिक आर्ट का मतलब जैसे एक ब्रिज है, ब्रिज के नीचे आपने कलाकारी कर दी, कोई फोटो बनाई, ठीक है, आजकल ये इंडिया में भी होने लगा है। तो इस चीज को प्रमोट करना, ठीक है। अब आप कहेंगे इसका फायदा क्या है? इसका सीधा सीधा फायदा ये है कि ओवरऑल जो कह लीजिए एस्थेटिक वैल्यू है, ठीक है, किसी भी शहर की, वो इंप्रूव होती है। So National Gallery of Modern Art for the beautification of public spaces for the upcoming events, ठीक है जी। नेक्स्ट है union minister doctor Jitendra Singh launches Indo French liver and metabolic disease network. तो ये जो है uh, इसका नाम दिया गया है इनफ्लीमेन। So Indo French, Indo French, sorry French बोल रहा हूं, French liver and metabolic disease network. और ये कहां पर किया गया? Institute of liver and biliary sciences New Delhi में, दिल्ली में है। और ये आपका यहां पर will address the non alcoholic fatty liver disease, ठीक है जी, which can progress to cirrhosis and primary liver cancer. अब ये कहा गया कि लगभग, ठीक है, 25% population, every third Indian, rather 33% population जो है इंडिया में is prone to this fatty liver and predates diabetes, ठीक है। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा कह लीजिए चैलेंज है हमारे लिए एज अ कंट्री, और इसको मतलब अंडरस्टैंड करना, लिवर डिजीजेस को ठीक करना, इसको लेकर ये काम करेगा। इंडिया और फ्रेंच फ्रांस का एक कह लीजिए कोलैबोरेशन है। Minister of rural development and CESL Convergence Energy Services Limited ने लॉन्च किया है sustainable transport for rural entrepreneurs through electric bicycles. ठीक है, नाम से क्लियर है, इलेक्ट्रिक बाइसाइकिल्स प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है, फॉर स्त्री प्रोग्राम, ठीक है, स्त्री प्रोग्राम। तो ये आप स्त्री के फुल फॉर्म आप देख सकते हैं। मकसद क्या है? मकसद ये है जो ग्रामीण महिलाएं हैं उनको सशक्तिकरण करना, उनका इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस और last mile mobility, electric vehicle provide करना। तो दो, दो बेनिफिट होंगे, एक तो कनेक्टिविटी इंप्रूव होगी, ठीक है, वो अपना जो भी काम कर रहे हैं वो अच्छे से कर पाएंगे, ठीक है। दूसरा क्या होगा, कार्बन एमिशंस कम होंगे, ठीक है जी।
चलिए, तो सरकार ने किसमें कहा है थ्री करोड़ लखपति दीदीज बनानी है, ठीक है जी। India host second Asia Pacific aviation conference. So यहाँ पर second Asia Pacific ministerial conference on civil aviation हुआ, ठीक है जी। फर्स्ट कॉन्फ्रेंस जो है ऑर्गेनाइज हुआ था बीजिंग में 2018 में। इंडिया में अगर हम सिविल एविएशन की बात करें तो उसका CAGR, CAGR compounded annual growth rate, मतलब हर साल किस दर से ग्रो हो रहा है, इंडिया का एविएशन सेक्टर दुनिया में सबसे बेस्ट तरीके से ग्रो हो रहा है, ठीक है जी। सो यहाँ पर as many thirty nine member states of UN aviation safety body जो है यहाँ पर सबने पार्टिसिपेट किया। तो दूसरा सेकंड एशिया पैसिफिक कॉन्फ्रेंस कहाँ पर हुआ? भारत में हुआ। सीधा सीधा एक फैक्ट है आपका। India to host first world audio visual entertain summit in Goa, ठीक है जी। तो ये ministry of information and broadcasting इसको ऑर्गेनाइज करेगा, world audio visual entertainment summit, जिसका शॉर्ट फॉर्म है वेव्स, ठीक है जी। और मकसद क्या है? सब्सटेंशियल जॉब अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करना, ठीक है, इस पर्टिकुलर सेक्टर में, ठीक है जी। नेक्स्ट आपका नाबार्ड ने अनाउंस किया है 750 crore agri sure fund to promote innovation in agriculture. सीधा सीधा नवाचार को प्रमोट करना खेती बाड़ी में, और जो एग्री फंड है स्टार्टअप्स रूरल एंटरप्राइजेस, तो इसका agri fund for startups and rural enterprises, ठीक है। तो ये कौन करेगा? NABARD, national bank for rural development, ठीक है जी, जो कि ग्रामीण क्षेत्रों को लेकर स्पेसिफिकली बनाया गया है। नेक्स्ट आपका doctor Jitendra Singh inaugurated Asia's first health research related pre clinical network facility at Faridabad. अब देखो इसका मकसद क्या है। रिसेंटली uh, हमने कोविड नाइनटीन देखा, हम सबने उसको उस दौर को देखा, और अभी भी कई सारे वेरिएंट्स आ रहे हैं, तो फ्यूचर के पेंडेमिक्स को लेकर so biotechnology research and innovation, translational health science technology, first laboratory in Asia, ठीक है जी, coalition of epidemic preparedness innovation, ठीक है, फ्यूचर के एपिडेमिक्स पेंडेमिक्स को लेकर हम पहले से प्रिपेयर हों, उसको लेकर रिसर्च की जाए, स्टडी की जाए, तो उसका सेंटर कहाँ पर बनाया गया है? Pre clinical network facility Faridabad Haryana में, ठीक है, दिल्ली एनसीआर रीजन में आपका ये आता है, ठीक है। ये लैब्स आपकी यूरोप में है, ऑस्ट्रेलिया में है, यूएस में है और इंडिया में भी अब ये बन गई है। So chosen for capability to handle biosafety level three, इसमें बायोसेफ्टी लेवल्स होते हैं, मतलब पूरा का पूरा, जैसे काइंड ऑफ अगर आप कोविड पे रिसर्च कर रहे हैं तो वो उसकी ट्रांसमिसिबिलिटी, मतलब उसके फैलने की दर बहुत ज्यादा है, तो आपको बहुत कह लीजिए स्पेसिफिक इक्विपमेंट्स उसमें रखने पड़ेंगे। तो ये है इसकी पूरी की पूरी कहानी। और biotechnology research innovation council की अगर हम बात करें, 2009 में सेटअप हुआ था, department of biotechnology under ministry of science and technology, जिसके मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह।
नेक्स्ट आपका Jyotiraditya Scindia launched N E race portal, ठीक है, mobile app for farmers, N E race, N E मतलब नॉर्थ ईस्ट, रेस का फुल फॉर्म है region agri commodity e connect. मतलब मकसद सीधा सीधा ये है कि जो नॉर्थ ईस्ट के किसान हैं वो अपना जो भी कह लीजिए फार्मर प्रोड्यूस है, ठीक है, जो खेती बाड़ी का सामान है वो अच्छे दरों पर बेच सके, ठीक है, खासकर high value horticulture products in the international market, ठीक है, जो फल और सब्जियां हैं वो इंटरनेशनल मार्केट में बेच सके। तो वो कैसे बेचेंगे, वो उसमें सिविल एविएशन का भी एक इंपॉर्टेंट रोल बैठता है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपका IIT Delhi and Prasar Bharati to host two day robot competition DD Robocon India 2024 in Delhi. Artificial intelligence, robotics, ये डाटा साइंस, ये क्या है, इमर्जिंग फील्ड्स हैं। तो इसमें क्या है, कंपटीशन कराया जा रहा है ताकि टैलेंट को उभारा जा सके, ठीक है। कहां पर हुआ, दिल्ली में हुआ, 750 स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट किया फ्रॉम 45 कॉलेजेस, ठीक है। विनिंग टीम जो है will represent India at the International Asia Pacific Broadcasting Union 2024, ठीक है जी। तो यहां पर किसने जीता है ये, Institute of Technology Nirma University ने। सेकंड जो आया Pimpri Chinchwad College of Engineering Pune, और MIT World Peace University Pune second runner up spot रहा आपके पास। AIIA hosted 100 Shrotam 2024 with live surgical demonstrations, तो इसको देख लेते हैं। All India Institute of Ayurveda, ठीक है जी। तो इसमें आपका सुश्रुत, ठीक है, सुश्रुत जिनको कि फादर ऑफ इंडियन मेडिसिन और फादर ऑफ सर्जरी कहा जाता है, ठीक है, एंशिएंट फिजिशियन फ्रॉम काशी, आ, उनके उनके मतलब जो भी कह लीजिए टीचिंग्स है उनको यहाँ पर डिस्कस किया गया, marking the celebration of Sushruta Jayanti 2024। उसके अलावा Sushruta Samhita written in Sanskrit, one of the great trilogy, मतलब हेल्थ को लेकर जो हमारी कह लीजिए हमारा आयुर्वेद है, एंशिएंट हमारा हेल्थ सिस्टम है, उसमें देखो सुश्रुत आते हैं और ठीक है आचार्य चरक आते हैं, Charak Samhita by Maharshi Charak and Ashtanga Hridaya by Vagbhata, ठीक है, अष्ट अंग, अष्ट आठ अंग, ठीक है, अष्ट अंग बाय वाग्भट, चरक संहिता, ठीक है, बाय चरक, ठीक है, ध्यान में रहेगा, और सुश्रुत संहिता बाय सुश्रुत, ठीक है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। नेक्स्ट आपका biodiversity beyond national jurisdiction agreement, तो ये भी इंटरेस्टिंग है। देखिए एक एग्रीमेंट साइन हुआ था 1982 में, United Nations Convention on Laws of Seas, ठीक है। तो ये क्या करता है, ये जो समुंदर है, समुंदर किसका एरिया कहलाएगा, मतलब लाइक जो अंतरराष्ट्रीय समुंदर है या कैसे डिफाइन होगा, इसको लेकर ये ट्रीटी थी। और यहां पर मैं पहले थोड़ा इस पे आता हूं ताकि इससे थोड़ा सा क्लैरिटी होगी। अब देखो इसमें क्या है, ये कहता है कि जो आपका लैंड है, ठीक है, जहां तक आपका पानी है, इसको कहा गया बेस लाइन। बेस लाइन से 12 नॉटिकल माइल, ठीक है, एक नॉटिकल माइल कितना होता है, 1.852 किलोमीटर्स, ठीक है। तो 12 नॉटिकल माइल तक क्या है, टेरिटोरियल सी है, टेरिटोरियल सी आपकी टेरिटरी है, मतलब it is as good as your own territory. इसका एयर स्पेस भी आपका है, ठीक है। फिर उसके अगले 12 नॉटिकल माइल या बेस लाइन से 24 नॉटिकल माइल क्या कहलाएगा, कॉन्टिगुअस जोन। कॉन्टिगुअस होता है साथ लगता हुआ एरिया, ठीक है। तो इसमें आपके पास थोड़े लिमिटेड राइट्स हैं, ठीक है। आपके पास समुद्र में आप जाके जो रिसोर्सेज लेना चाहते हैं वो, अ, कलेक्ट कर सकते हैं, बट स्पेस जो है, एयर स्पेस जो है वो आपका नहीं माना जाएगा, वो इंटरनेशनल एयर स्पेस माना जाएगा। उसके बाद जो है अगले 176 नॉटिकल माइल, ठीक है, या कहें तो बेस लाइन से 200 नॉटिकल माइल, इसको कहा जाता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, ईईजेड। देखो एक इकोनॉमिक जोन है ये, ठीक है, ये इसमें आपका सिर्फ आप इकोनॉमिक रिसोर्सेस, पॉलीमेटेलिक नॉड्यूल्स हैं, मिनरल्स हैं, फिश रिसोर्सेज हैं, एक्वेटिक एनिमल्स हैं, उनको कलेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा आपका कोई एज सच आपका क्लेम नहीं है। उसके बाद आता है हाई सीज। हाई सीज किसी भी कंट्री का नहीं है, कोई भी कंट्री इसको क्लेम नहीं कर सकता। ये काइंड ऑफ कॉमन जगह है, ठीक है, मतलब सारे देशों की कॉमन है। जैसे पंचायत की जमीन हम कहते हैं कि जी ये शामलाट की जमीन या पंचायत की जमीन है, कुछ वैसा ही आप समझ लीजिए, सरकारी जमीन, ठीक है, यूएन की जमीन है, ऐसे समझ लो, नॉट एग्जैक्टली यूएन की, but just to have that in mind, मतलब किसी भी देश का इस पे कंट्रोल नहीं है। अच्छा, अब क्या है कि इसमें क्या हो रहा है, भाई इसमें बहुत बड़ा एरिया है और इसमें जो मेरीन बायोडाइवर्सिटी है, ठीक है, उसको बहुत नुकसान पहुंच रहा है। कैसे नुकसान पहुंच रहा है भाई, प्लास्टिक फेंके जा रहे हैं, तो इसको बचाना है। तो इसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है, इस पे आपका यूपीएससी पे और बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, thirty into thirty, basically twenty thirty तक, ठीक है, ट्वेंटी थर्टी तक thirty percent of the marine biodiverse areas को बचाना, मतलब जो सबसे इंपॉर्टेंट एरियाज है सबसे उन पे पहले फोकस किया जाए, उनको रिकवर करना, उनको बचाना। क्योंकि अगेन वन हेल्थ अप्रोच क्या कहती है कि हम जानवर, प्लांट्स, हम सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, कोई भी अगर सिस्टम में इंबैलेंस होगा वो अल्टीमेटली सबको नुकसान देगा। तो यहां पर जो है इस एग्रीमेंट को क्या कहा गया है, biodiversity beyond national jurisdiction. I hope अब आप समझ पा रहे हैं, बियॉन्ड नेशनल ज्यूरिसडिक्शन, आपकी ज्यूरिसडिक्शन नहीं है, उसके बियॉन्ड नेशनल बायोडाइवर्सिटी को सब देश मिलकर बचाएं, ठीक है। तो ये यहां पर आइडिया है। और यहां पर एक और आइडिया आपको देता हूं, फैक्ट है इंटरेस्टिंग, कितने मिलियन टन्स जो कह लीजिए प्लास्टिक है वो पानी में जा चुका है अभी तक, ठीक है। अच्छा, एक और चीज इसमें जो है इक्यानवे कंट्रीज ने इस एग्रीमेंट को साइन कर दिया है, पर आठ ने ही रेटिफाई किया है। मैंने पहले भी ये डिस्कस किया था, साइन करना और रेटिफाई करने का मतलब क्या होता है। साइन होता है कि एक कंट्री की जो एग्जीक्यूटिव है वो साइन करता है, सरकार साइन करती है। रेटिफाई होता है पार्लियामेंट से, ठीक है, वहां का जो लेजिस्लेचर है वो उसको पास करता है, ठीक है जी।
हाँ ये रहा आपका 67% of the world ocean is beyond the national boundaries और 17 मिलियन टन प्लास्टिक, 17 मिलियन टन प्लास्टिक, एक करोड़ सत्तर लाख टन, एक टन में हो गया आपका हजार केजी, तो मतलब इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, इतने केजी प्लास्टिक जो है वो ओशंस में है। ठीक है, तो ये सारा कहानी मैंने आपको बता दी। नेक्स्ट आपका सी सीएपीएफ ने कहा है कि जो अग्निवीर हैं, मतलब सीएपीएफ में जो कांस्टेबल रैंक में रिक्रूटमेंट होगी उसमें 10% रिजर्वेशन रखी जाएगी अग्निवीर के लिए। ठीक है, तो अग्निवीर का मुद्दा इलेक्शंस के दौरान काफी चर्चा में रहा, उसके बाद भी चर्चा में रहा, अभी पार्लियामेंट का सेशन चल रहा था तब चर्चा में रहा। ठीक है, तो अब जो है जितनी सीएपीएफ हैं, सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज, जैसे BSF, CRPF, CISF, even railway protection force, SSB, सशस्त्र सीमा बल, इन सबने ये कहा है कि हम जो है अपने रिक्रूटमेंट में 10% अग्निवीर के लिए जो है रिजर्व रखेंगे। अब इनमें इनको कुछ बेनिफिट भी दिया गया है, इनके लिए यहाँ पर इनका कोई जो है कह लीजिए फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट नहीं होगा, और इसमें एज रिलैक्सेशन दिया गया है पहले साल के लिए पांच साल और अगले सब्सिक्वेंट ईयर्स के लिए तीन साल। अग्निवीर स्कीम जो है शुरू की गई थी जिसमें साढ़े सत्रह से लेकर साढ़े सत्रह साल से लेकर इक्कीस साल तक जो है उनको सिलेक्ट किया जाएगा आर्मी के लिए। चार साल का उनका टेन्योर रहेगा वहां पर। चार साल के बाद पच्चीस परसेंट को तो रिटेन रखा जाएगा, बाकी पचहत्तर परसेंट को वापस भेज दिया जाएगा। मतलब उनको एक अमाउंट दिया जाएगा, ठीक है, एक कॉर्पस दिया जाएगा ताकि वो अपना काम शुरू कर सकें या और जॉब कर सके। अब इसके अलावा इन सीएपीएफ के अलावा अलावा जो है कई सारी राज्य सरकारों ने, खासकर जहां पर बीजेपी जो है पावर में है, वहां पर उन्होंने इस चीज को लागू कर दिया है। उन्होंने कहा है कि भाई हम दस परसेंट जो है अलग-अलग जॉब्स में रिजर्व रखेंगे अग्निवीर के लिए। ठीक है जी, तो ये जो है यहां पर कोशिश की जा रही है कि ताकि उनको कैसे रीसेटल किया जाए। नेक्स्ट आपका गवर्नमेंट टू ऑब्जर्व जून 25 है संविधान हत्या दिवस टू कमेमोरेट इमरजेंसी। तो 25 जून जो है संविधान हत्या दिवस होगा। अब ये संविधान 25 जून 1975 को तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी और तत्कालीन राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद जी, ठीक है, उनके द्वारा ये राष्ट्र कह लीजिए इमरजेंसी लगाया गया। इंटरनल डिस्टर्बेंस वर्ड यूज किया गया था तब, ठीक है, वो बाद में फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1978 में वो इंटरनल डिस्टर्बेंस की जगह आर्म्ड रेबिलियन, सशस्त्र विद्रोह आ गया था। ठीक है, तो ये कुछ खास इसके पॉइंट हैं। मार्च 1977 में जाकर लगभग मतलब एक साल आठ नौ महीने तक जो है ये आपका इमरजेंसी लागू हुई। इसमें बहुत सारे कह लीजिए वायलेशन हुआ ह्यूमन राइट्स का, ऐसा कहा जाता है, ठीक है, एक dark chapter in India's independent history माना जाता है, तो उसको लेकर जो है संविधान हत्या दिवस, ठीक है। तो ये ब्रीफ जानकारी है। और उसके बाद इलेक्शंस होते हैं, मार्च 1977 के बाद इलेक्शंस होते हैं और पहली बार नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट जो है 30 साल बाद, आफ्टर इंडिपेंडेंस 30 साल बाद नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट सेंटर में बनती है, मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बनते हैं। चलिए, five and and half crore trees will be planted in Madhya Pradesh under एक पेड़ मां के नाम campaign started by prime minister Modi. So यहां पर जो है साढ़े पांच करोड़ पेड़ लगाए जाएंगे। तो बेसिकली इसमें एक इनिशिएटिव लिया गया कि एक पेड़ मां के नाम, ठीक है जी, नाम से ही क्लियर है। So is being run by all the cities and villages of the states until July 15। Next आता है government makes ISI mark mandatory for stainless steel and aluminium utensils. देखो इसको लेकर काफी चर्चा हुई कई बार, मतलब ये अगर आप थोड़ा सा पब्लिक में जाएंगे तो कि जी स्टील ये सही क्वालिटी का नहीं है, ये बहुत सारी मतलब उसमें दिक्कतें आ रही थी, तो उस चीज को थोड़ा सा स्ट्रिक्ट किया गया है कि अब जो है जो भी बर्तन होंगे स्टील के एल्यूमिनियम के उस पर आईएसआई मार्क लगाना जरूरी होगा, ठीक है, ताकि ऑब्वियसली स्टैंडर्डाइजेशन हो सके, ठीक है। आइडिया is कि किसी भी तरीके से कंज्यूमर को नुकसान ना हो, ठीक है। So Indian Standards Institution mark is developed by Bureau of Indian Standards. Okay, next आता है डेनमार्क ने ashwagandha ban on the report that lack scientific rigour claims AYUSH ministry, ठीक है जी। अश्वगंधा को उन्होंने बैन किया, उसको लेकर आयुष जो मंत्रालय है भारत सरकार का, उन्होंने कहा कि उन्होंने प्रॉपर रिसर्च नहीं की है इस चीज को लेकर। अब अश्वगंधा की बात कर ले तो हमारे इंडियन कह लीजिए ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम, खासकर जिसमें हम आयुर्वेद की बात करते हैं, उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है अश्वगंधा, ठीक है जी। तो यहां पर जो है अश्वगंधा की अगर बात करें तो ये दो शब्दों से बना है, अश्व और गंधा। अश्व मतलब घोड़ा, ठीक है, तो वेट हॉर्स जो होता है उसकी जो कह लीजिए काइंड ऑफ स्मेल होती है, वैसी ही कुछ आपको यहां पर स्मेल इसकी देखने को मिलती है, ठीक है। ये जो ये है आपका फ्रूट, तो इस चीज का को लेकर मतलब कह लीजिए, क्योंकि ये प्रोडक्ट बहुत स्पेसिफिकली इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पाया जाता है, और भी जगह है बट बहुत स्पेसिफिकली इंडियन सब कॉन्टिनेंट में हमारे ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम में बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो ये काउंटर करना इसलिए जरूरी है कि कहीं एक प्रेसिडेंस ना सेट हो जाए कि नहीं नहीं ये जो अश्वगंधा है ये सही नहीं है। तो यहां पर उन्होंने कहा कि आपने प्रॉपर रिसर्च नहीं की है इसको लेकर, ठीक है। डेनमार्क में ये चीज हुई। चलिए, सो मेडिसिनल प्लांट है, ठीक है। डेफिनेटली जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं उन्होंने इस चीज को जरूर पढ़ा होगा, सुना होगा। चलो नेक्स्ट आपका Vizhinjam port is all set to receive its first mothership. देखिए ये विजिंजम पोर्ट जो है ये बनाया गया है अडानी विजिंजम पोर्ट्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये, इसको थोड़ा सा समझ लो। देखो आ, ये है आपका, ठीक है, हमारा प्यारा भारत, और ये रहा आपका अरेबियन पेनिनसुला। अब ये रहा आपका पर्शियन गल्फ, ठीक है, ये जो पर्शियन गल्फ का एरिया जहां से बहुत कह लीजिए कच्चा तेल, क्रूड ऑयल आता है, और यहां से ये ट्रेड होता है। और जो यूरोप से हमारे लिए ट्रेड आता है वो यहां से रेड सी से, लाल सागर से होकर, फिर बबल मंदाब स्ट्रेट है, ठीक है, फिर अरेबियन सी। अच्छा, अब क्या होता है कि ये जो ट्रेड रूट है ना, ये जो ग्रीन कलर में दिखाया गया है, यहां पर आप देख सकते हैं, सॉरी, ये जो ग्रीन कलर में दिखाया गया है, इसमें दुनिया का लगभग थर्टी परसेंट ट्रेड होता है। अच्छा, अब ये ट्रांसशिपमेंट क्या होता है? ट्रांसशिपमेंट वो ऐसे समझो कि हाईवे पे जो आपका एक पेट्रोल पंप है, ठीक है, तो आप क्यों रुकते हैं पेट्रोल पंप पे? रुकते हैं कि भाई रुक जाए, थोड़ा एक रेस्ट हो गया, पेट्रोल पे आप गाड़ी में अपने पेट्रोल डीजल जो भी डलवाना है वो डलवाया, वॉशरूम जाना है, तो मतलब एक kind of stop stop over हो गया आपके लिए, ठीक है। वैसे ही जब कोई शिप मान लो यूरोप से चला, वो यहां से चला, ठीक है, वो क्या करता था, वो कोलंबो पोर्ट में आके रुकता था, ठीक है, कोलंबो पोर्ट में आके रिफ्यूलिंग करा रहा है, ठीक है जी, कोई अगर उसमें दिक्कत आ गई है शिप में, वो ठीक करानी है, वो ठीक कराएगा, ठीक है, तो एक काइंड ऑफ स्टॉप ओवर है। उससे अच्छा फिर ट्रेड होगा, कुछ सामान वो यहाँ अनलोड करेगा, उससे फर्दर छोटे छोटे शिप से बाकी देशों में जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे क्या होता है, रेवेन्यू जनरेट होता है डेफिनेटली। अब ये कहानी जो यहां पर कोलंबो कर रहा था, या कह लीजिए श्रीलंका कर रहा था, उसके बाद सिंगापुर कर रहा था, अब ये हम भी करने जा रहे हैं। कहां पर? यहां पर, ये यहां पर देख सकते हैं विझिंजम पोर्ट। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि ये जो कह लीजिए शिप आ रहा है वो यहां रुकेगा, ठीक है, यहां रुकेगा, मतलब ऐसा नहीं सारे शिप रुकेंगे, कुछ शिप यहां रुकेंगे, रिफ्यूलिंग कराएंगे, रेवेन्यू आएगा, इकोनॉमी बढ़ेगी, ठीक है, सारी चीजें जुड़ी हुई हैं ऐसे। तो ये उस सेंस में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो पहला ट्रांसशिपमेंट पोर्ट हमारा होने जा रहा है, और ऑब्वियसली इससे फिर क्या होगा, यहां से हमारे बाकी कह लो छोटे छोटे शिप्स हैं, सामान अनलोड होगा, ठीक है, वहां से अलग अलग तरीके से जाना शुरू करेगा। India's first integrated agri export facility to come up at Jawaharlal Nehru port, ठीक है जी, ये भी इंटरेस्टिंग है, इसी से रिलेटेड है। देखो uh, किसी भी एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस, खेती बाड़ी से रिलेटेड जो भी सामान है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि वो जल्दी खराब हो जाती है, उसकी मतलब पेरिशेबल, पेरिशेबल है वो, है ना, मतलब उसका जो शेल्फ लाइफ है वो बहुत कम है, ठीक है, जल्दी खराब होने वाली चीजें हैं। चलो मान लो फ्रूट्स हैं, फल हैं, सब्जियां हैं, तो ये सारी चीजें क्या हैं, इनमें लॉजिस्टिक्स की बड़ी प्रॉब्लम आती है कि जो लोड अनलोड करना, सारे जो प्रोसेसेस हैं उनमें अगर देरी आएगी तो बहुत सारा सामान वहीं पर डैमेज हो जाता था, ऐसा देखा गया। अब इसको लेकर क्या किया गया है, इसको लेकर एक सिंगल सिस्टम बनाया गया है ताकि ज्यादा से ज्यादा सुगम हो सके, लॉजिस्टिक कॉस्ट कम हो सके, टाइम कम हो सके, इससे फायदा क्या होगा? इससे जो किसानों का बहुत सारा प्रोड्यूस है खराब हो जाता था वो नहीं होगा, एक्सपोर्टर्स का बहुत सारा सामान खराब नहीं होगा और ज्यादा से ज्यादा सामान अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जा सकेगा। ठीक है, so inefficiency in the logistic facility aims to streamline the logistic process. ठीक है, तो ये यहां पर reduce multiple handling of agriculture products. So I hope you got the point. ठीक है, यहां पर आइडिया क्या है कि मल्टीपल हैंडलिंग ऑफ प्रोडक्ट्स ना हो, मतलब एक जगह यहां पर हैंडल हो रहा है, फिर वहां पर, फिर वहां पर, तो समय ज्यादा लग रहा है और इससे वो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस खराब हो जा रहा है। ठीक है, तो ये पूरी की पूरी कहानी। इसमें क्या क्या चीजें होंगी? नॉन बासमती राइस, मक्का, ठीक है, मसाले हो गए आपका, प्याज हो गया, ठीक है, गेहूं हो गया, ये सारी चीजें होंगी। नेक्स्ट आपका Supreme Court direct centre to frame model policy on menstrual leave by holding consultation with states and other stakeholders. ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट जो है सेंटर को डायरेक्ट करता है to frame model policy on menstrual leave. देखो मेंस्ट्रुअल लीव को लेकर जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल है उसमें <coughs> सॉरी, उसको लेकर जो है यहां पर <clears throat> जो एक पीआईएल दाखिल की गई, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जनहित याचिका, Chief Justice D Y Chandrachud, Justice J B Pardiwala and Manoj Mishra, उन्होंने कहा कि ये सरकार का काम है, ठीक है, काम करना, ये हमारा काम नहीं है। और ये जो है अब इसका आर्ग्यूमेंट क्या है कि इसके फेवर में और इसके अगेंस्ट में, फेवर में आर्ग्यूमेंट है कि उस जो पर्टिकुलर टाइम होता है, ठीक है, जो मेंस्ट्रुएशन का टाइम होता है, उसमें महिलाओं को बहुत दिक्कत होती है और उनको छुट्टी मिलनी चाहिए, उनको रेस्ट मिलना चाहिए। इसका काउंटर आर्ग्यूमेंट क्या है? बहुत सारे लोगों का कहना है कि अगर आप इस तरीके से छुट्टी देंगे तो कहीं ना कहीं जो एम्प्लॉयर होगा, जो नौकरी देने वाला है, वो डिसुएड होगा, वो नौकरी देने, वो कोशिश करेगा कि ना दी जाए नौकरी महिलाओं को, क्योंकि उसको लग रहा है कि भाई हर महीने एक या दो दिन ये छुट्टी हो गई, बाकी छुट्टियां हैं, तो जो मेरे सीधा सीधा मेरा काम प्रभावित होगा। ठीक है, ये चीज आपको गवर्नमेंट सेक्टर में हो सकता है ना मिले, बट प्राइवेट सेक्टर में जो कि सबसे ज्यादा नौकरियां प्रोवाइड करता है, वहां पर आपको ये चीज देखने को मिल सकती है अगर ऐसा होगा। ठीक है जी। So Asian countries like Japan, Indonesia में ऑलरेडी मेंस्ट्रुअल लीव पॉलिसीज हैं। इसके अलावा ये देश भी हैं जिनमें आपको मेंस्ट्रुअल लीव मिलती है। नेक्स्ट आता है Muslim women entitled to maintenance from husband after divorce, Supreme Court. ये बड़ा हिस्टोरिक जजमेंट आया है क्योंकि ये ही जजमेंट था जो 1980s में शाह बानो जजमेंट, बहुत फेमस केस, ठीक है, मतलब वो इतना फेमस केस कहा जाता है, कुछ कह लीजिए हिस्टोरियंस तो ये कहते हैं कि वो केस से पहले की इंडियन पॉलिटिक्स और उसके बाद की इंडियन पॉलिटिक्स बदल गई, मतलब उस केस ने इंडियन पॉलिटिक्स का रुख बदल दिया। अब इस मतलब कह लो कि फास्ट फॉरवर्ड टू 40 इयर्स, ठीक है, और इस समय पर क्या हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सेक्शन 125 ऑफ सीआरपीसी, जिसमें कि मुस्लिम महिलाओं को मेंटेनेंस की बात की गई थी, वो यहां पर उनको मिलेगा, ठीक है, जो कि शाहबानो जजमेंट में भी दिया गया था, बट उसको ओवररूल कर दिया गया था by a law in the parliament, और यहां पर उन्होंने कहा है कि ये उनका हक है, ठीक है जी। उस समय पर ये जो रूलिंग थी सुप्रीम कोर्ट थी, इसको ओवर रूल किया गया था Muslim women protection of rights on divorce act 1968। Basically divorce के बाद जो है तीस, सॉरी नब्बे दिन का जो इद्दत पीरियड है, ठीक है, उस समय पर मेंटेनेंस दी जाती है, पर उसके beyond as per Islamic law जो uh, प्रावधान नहीं है मेंटेनेंस देने का, ठीक है। तो उसको लेकर काफी विवाद हुआ, पॉलिटिक्स हुई, बट फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने जो है दोबारा से इस चीज को एग्री किया है कि यहाँ पर <clears throat> मुस्लिम महिलाओं को ये राइट मिलना चाहिए। तो Mohammad Abdul Samad versus state of Telangana 2024 बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट है। Again for all those who are preparing for UPSC exams, अलग किसी भी यूपीएससी एग्जाम या स्टेट लेवल पीसीएस एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। ठीक है जी, चलिए आगे चलते हैं। States can not tinker with schedule caste list, Supreme Court hold. Supreme Court ने कहा है कि शेड्यूल कास्ट लिस्ट के साथ आप छेड़खानी नहीं कर सकते। ये स्पेसिफिक कह लीजिए किसका काम है, भारत के राष्ट्रपति का ऑब्वियसली, ठीक है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट का काम है, यूनियन पार्लियामेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट का काम है, ये स्टेट्स का काम नहीं है। जब मैं ये सेशन रिकॉर्ड कर रहा हूं उसमें एक और जजमेंट आ चुकी है जो कि हम अगले महीने के सेशंस में डिस्कस करेंगे, जिसमें सब कोटा की बात की गई है शेड्यूल कास्ट में, schedule caste and schedule tribe में। वो भी अपने आप में एक काफी बड़ा कह लीजिए पॉइंट ऑफ डिस्कशन बना हुआ है। अभी उसको डिस्कशन नहीं करेंगे क्योंकि वो अगले महीने मतलब कंपाइलेशन में आएगा। और ये जो है यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप जो कौन सी कह लीजिए कास्ट को अनुसूचित जाति में रखा जाएगा ये स्टेट तय नहीं करेगा, ठीक है। So the judgment came in a challenge by Doctor Bhimrao Ambedkar Vichar Manch Patna, ठीक है जी, issued by the Bihar government. और ये जो है इसमें इन्होंने कहा कि स्पेसिफिकली ये किसका काम है, ये काम है आपका पार्लियामेंट का, ठीक है। Any amendment, alteration to variation to the president list under article 341 have to be made by the parliamentary law alone and not by any notification, ठीक है, ठीक है। सो ये पार्लियामेंट्री लॉ के द्वारा ही हो सकता है। Uh, mandates president after consultation with the state governor made uh, by public notification specify the caste, races or tribes, parts or groups within the caste, races or tribes which shall for the purpose of this constitution be deemed to be scheduled caste in relation to state or union territory. ठीक है जी। India become the first country to prepare a first full list of fauna. ये भी एक इंटरेस्टिंग न्यूज है। uh, जितने भी जीव जंतु हैं उनका पूरा ट्रैक रखा जाएगा। इन दुनिया का पहला भारत ऐसा देश बनने जा रहा है। एक कह लीजिए पूरा का पूरा सेंसस किया जाएगा। एक लाख चार हजार पांच सौ इकसठ स्पीशीज हैं, अलग अलग स्पीशीज हैं, उनके क्या क्या नंबर्स हैं वो रिकॉर्ड किए जाएंगे, ठीक है। सो ये आ, मतलब कहां पर अनाउंस किया गया, कोलकाता में hundred ninth foundation day of zoological survey of India.
Home minister to chair seventh apex level meeting of NCORD, ठीक है, एनकॉर्ड क्या है? नार्को कोऑर्डिनेशन सेंटर दिल्ली में, ठीक है, नार्को कोऑर्डिनेशन सेंटर नाम से क्लियर है, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, नारकोटिक्स को खत्म करना है। इसमें एक टारगेट रखा गया है 2047 तक का। एक जोनल ऑफिस भी बनाया गया है कश्मीर में, और drug free India by 2047 by 3 point strategy, जिसमें कहा गया कि इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर को स्ट्रॉन्ग करना है, जो कोऑर्डिनेशन अलग-अलग नार्को एजेंसीज हैं काम कर रही हैं उन, उनकी कोऑर्डिनेशन इंप्रूव हो, और पब्लिक अवेयरनेस, लोगों में जागरूकता लेकर आई जाए, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट आपका NITI Aayog announce the launch of NITI gear shift challenge as a part of E fast India initiative. इसका सिंपल सा मकसद ये है कि जो हमारे पब्लिक ट्रांसपोर्ट में ट्रक्स हैं, ठीक है, ट्रक्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अगर पूरे कार्बन, मतलब जो रोड ट्रांसपोर्ट से जो कार्बन एमिशंस होते हैं उसमें 40% सिर्फ ट्रक्स की वजह से होते हैं, जो बड़े-बड़े ट्रक है, और मेनली ट्रक किस पे चलते हैं? डीजल पे चलते हैं। अगर हम सीएनजी, पेट्रोल, डीजल इन सब पे देखें तो सबसे ज्यादा पॉल्यूशन कौन करता है? तो डीजल करता है, ठीक है, डीजल व्हीकल्स जो है सबसे ज्यादा पॉल्यूशन करते हैं। तो इनको जो है कैसे ठीक किया जाए, ठीक है, या मतलब इनका जो कार्बन एमिशन लेवल है ये कैसे कम किया जाए, इसको लेकर ये आपका लॉन्च किया गया है नीति गियर शिफ्ट चैलेंज, ठीक है। तो ये आपका collaboration I I M Bangalore, smart freight centre, Kalstad drive to zero, W R India, ठीक है, बिजनेस मॉडल, ताकि adoption of zero emission trucks in India, ठीक है, जीरो एमिशन ट्रक्स को लाया जा सके, ठीक है जी। तो that is the idea. Next आपका union minister G Kishan Reddy inaugurates landslide forecast system in Kolkata. जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो आपने देखा अभी रिसेंटली वायनाड में किस तरीके से लैंडस्लाइड हुआ, कितने सारे लोगों की जान गई, ठीक है। तो ये इसी चीज को लेकर जो है ये कह लीजिए लैंड लैंडस्लाइड फॉरकास्ट सिस्टम बनाया जा रहा है, जिससे कि पहले से ही पता लग सके। दो वैसे सरकार का कहना है कि हमने पहले एक वार्निंग सिस्टम दिया था कि ऐसा कुछ हो सकता है, बट ये एक तरीके से इंस्टीट्यूशनलाइज करना है, इसको एक इंस्टीट्यूशन बनाना, national landslide forecasting system. Launch the Bhu Sanket website, ठीक है, भू संकेत वेबसाइट एंड भूस्खलन मोबाइल ऐप। मकसद क्या है? लैंडस्लाइड्स के बारे में जानकारी मिल सके, अर्ली वार्निंग हमें पता लग सके, ठीक है। Forecast of multiple states contribute to better landslide risk assessment, ठीक है जी। ये किसके अंतर्गत काम करेगा? जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अंतर्गत काम करेगा। नाम क्या है? नेशनल लैंडस्लाइड फॉरकास्टिंग सेंटर, ठीक है, कोलकाता। नेक्स्ट आपका government sets a target to open 25,000 Pradhan Mantri Bharatiya Jan Aushadhi Pariyojana. मकसद क्या है?
Generic medicine, low cost medicine लोगों को प्रोवाइड करना, ठीक है। और ये शुरुआत की गई थी नवंबर 2008 में, और जेनेरिक मेडिसिन को सस्ते में, क्योंकि इंडिया में out of pocket expenditure, health expenditure जो है वो 70% से ज्यादा है, which is one of the highest in the world. मतलब जेब खर्च, मतलब जनरली बहुत सारे देशों में हेल्थ पे एक्सपेंडिचर बहुत कम होता है लोगों का, सरकार के द्वारा फंडेड होता है। तो ये उसमें दवाइयां बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, तो that becomes this news. Next आपका CSIR launches national mission on sustainable packaging solution. पिछले पांच छह सालों में जो ई कॉमर्स है, ठीक है, अमेजन, फ्लिपकार्ट और बहुत सारे जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, उससे आप लोग, हम सब लोग बहुत सामान मंगवा रहे हैं, ठीक है, मतलब बढ़ गया है, डबल हो चुका है ई कॉमर्स, ठीक है, पिछले पांच सालों में। अब जब वो डबल हो रहा है तो एक चीज और डबल होगी, क्या चीज डबल होगी? पैकेजिंग मटेरियल। तो वो पैकेजिंग मटेरियल में प्लास्टिक ना हो, ठीक है, तो वो सस्टेनेबल पैकेजिंग हो, उसको लेकर जो है नेशनल मिशन लॉन्च किया गया है सीएसआईआर के द्वारा। Aims to develop solution for sustainable packaging demands, development of packaging material, smart recycling, reuse methods, ठीक है, मतलब इस तरीके का पैकेजिंग मटेरियल हो जो रीयूज हो सके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका डिजिटल मॉइस्चर मीटर, ठीक है, डिजिटल मॉइस्चर मीटर। देखो किसानों के लिए जो फूड ग्रेन्स हैं, ठीक है, जब कई बार हम कहते हैं कि जी एफसीआई में, गोडाउन में हमारे जो अनाज है वो सड़ रहा है या बहुत जल्दी खराब हो जाता है, तो उसका एक बहुत बड़ा कारण है कि हम जो है उसका मॉइस्चर कंटेंट नहीं चेक कर पाते। अगर ग्रेन्स में मॉइस्चर कंटेंट बहुत ज्यादा है, अगर आप मंडीज में जाकर देखेंगे तो क्या होता है कि मतलब पहले उसको थोड़ा सुखाया जाता है, कोशिश की जाती है कि उसका मॉइस्चर कंटेंट ठीक हो जाए। अगर ऐसा नहीं होगा, अगर आप उस मॉइस्चर वाले फूड ग्रेन्स को ही पैक करके रख देंगे, खराब हो जाएगा जल्दी, ठीक है। जैसा कि ये बारिश के सीजन में होता भी है, कहा भी जाता है कि बारिश के सीजन में बहुत ज्यादा जो है आप राशन स्टोर करके मत रखो क्योंकि जल्दी खराब हो जाता है। तो यहां पर डिजिटल मॉइस्चर मीटर तैयार किया गया है। मकसद क्या है? मॉइस्चर कंटेंट को चेक करना ताकि अनाज को बचाया जा सके, ठीक है। इससे फायदा क्या होगा? अनाज बचेगा, किसानों की आय बढ़ेगी, क्योंकि किसान का जो बहुत सारा अनाज है जो खराब हो जा रहा है वो नहीं होगा, ठीक है। और that is the idea यहाँ पर, to measure the moisture content in various substances, particularly cereal grains and oil seeds in agriculture. So held discussions on draft rules for moisture meters in cereal grains and oil seeds. Next आता है union minister Bhupendra Yadav launches ideas for life initiative at IIT Delhi. ये एक लाइफ इनिशिएटिव शुरू किया गया था वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के समय पिछले साल में। uh, किस तरीके से एज एन इंडिविजुअल लेवल पर हम अपने लाइफस्टाइल में बदलाव ला सकते हैं ताकि जो हमारा कार्बन फुटप्रिंट है, मतलब हम जो इंडिविजुअल लेवल पर कार्बन एमिशन कर रहे हैं वो कम कर सके, ठीक है। तो इसको लेकर आइडियाज यहां पर लिए गए कि क्या-क्या हो सकता है। तो इस लाइफस्टाइल में सात बड़ी थीम्स हैं। हम अपने लेवल पर एनर्जी को सेव करें, मान लो जहां आपको लगता है कि भाई नजदीक है तो आप पैदल चल के जाएं, कोई बाइक का गाड़ी का यूज ना करें। सेव वाटर, सिंगल यूज प्लास्टिक ना यूज करें, ठीक है, अपना थैला साथ में रखें, adopt sustainable lifestyle, reduce waste, adopt healthy lifestyle, reduce e waste, ठीक है। तो ये सात कैटेगरीज में जो है आइडियाज दिए गए। तो ये लाइफ मिशन लाइफ जो है लॉन्च किया गया था एट यूएनएफसीसी कॉप 26 इन 2021 भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा। नेक्स्ट आता है union minister Dharmendra Pradhan launches NATS portal 2.0 national apprenticeship training scheme 2.0। ये इस बार के बजट में भी उसके बारे में काफी डिटेल में चर्चा थी, जिसमें 100 करोड़ रुपए स्टाइपेंड दिया जाएगा, ठीक है, 100 करोड़ रुपए स्टाइपेंड दिया जाएगा। जो भी कह लीजिए जो फ्रेशर्स हैं, जो भी ट्रेनिंग लेने जा रहे हैं, तो उनको बेसिकली ये किया गया, उसमें ना कंपोनेंट रखा गया है कि लाइक 25% तक स्टाइपेंड जो है सरकार पे करेगी, up to the maximum level of 1500 rupees per month. तो उतना जो है स्टाइपेंड सरकार देगी, बाकी स्टाइपेंड जो एम्प्लॉयर होगा वो देगा। तो एम्प्लॉयर के लिए बेनिफिट है कि उसको एक फ्रेशर मिल रहा है, ठीक है, उसको ट्रेन कर सकता है, उससे काम करवा सकता है, और सरकार उसको on the job training provide कर रही है, ठीक है जी। नेक्स्ट आता है B I S signs MOU with Govind Ballabh Pant University to develop first of its kind standardization agriculture demonstration farm, ठीक है। तो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स ने एक समझौता साइन किया है Govind Ballabh Pant University of Agriculture and Technology. मकसद क्या है, एक मॉडल फार्म्स को तैयार करना, ठीक है, मॉडल फार्म्स को तैयार करना जिसमें एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस, न्यू टेक्नोलॉजीज को लाइक स्टैंडर्डाइज किया जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका department of atomic energy inaugurate one DAE one subscription. तो ये एक इंटरेस्टिंग है, one DAE, DAE is department of atomic energy one subscription, मतलब जो भी कह लीजिए रिसर्च जर्नल्स हैं uh, उनको आप एक्सेस कर सकते हैं, खासकर जो रिसर्चर्स हैं या इस फील्ड में काम कर रहे हैं, वो जितने भी जर्नल्स हैं उनको एक्सेस कर सकते हैं एक सब्सक्रिप्शन लेकर। जैसे कि आज के समय पर ये काफी स्टैंडर्ड मॉडल हो चुका है, खासकर बिजनेसेस इसको अपना रहे हैं। एक एग्जांपल अमेजन प्राइम, नेटफ्लिक्स, आप मूवीज देखते हैं, ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं, तो उसमें एक सब्सक्रिप्शन मॉडल होता है, दो सौ रुपए में महीने में आप जितनी मूवीज देखना चाहते हैं, जो देखना चाहते हैं वो देख सकते हैं। वैसा ही कुछ आप इसको इस तरीके से देख सकते हैं, एक वन डी वन सब्सक्रिप्शन, ठीक है जी। ओके, नेक्स्ट आपका सो स्कीम ऑफिस ऑफ, ये स्कीम है office of principal scientific adviser of government of India. Country wide access होगा to national and international scientific and academic content. Government revises composition of NITI Aayog, ठीक है जी, नया नई सरकार बनी तो जो नीति आयोग की कॉम्पोजिशन को बदला गया। फोर फुल टाइम मेंबर्स हैं, पंद्रह यूनियन मिनिस्टर्स हैं जो कि एक्स ऑफिशियो मेंबर्स हैं। एक्स ऑफिशियो मेंबर होता है पदेन सदस्य, मतलब being a part of this particular ministry, ठीक है, आप इस मिनिस्ट्री में यूनियन मिनिस्टर हैं तो ऑटोमेटिकली आप उसके भी मेंबर हो जाएंगे। Narendra Modi remains the chairperson, Suman K Bery continue to be the vice chairperson. चार फुल टाइम मेंबर्स, चार एक्स ऑफिशियो मंत्री जो हैं। नाम देखो, नाम ना इसमें जो आपका चेयरपर्सन है, एक्स ऑफिशियल चेयरपर्सन प्रधानमंत्री होते हैं, वाइस चेयरपर्सन इंपॉर्टेंट है, सीईओ इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बीवीआर सुब्रमण्यम वो इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा स्पेसिफिक नाम पूछे जाएं कम चांसेस हैं। तो ये मेरा, मैं इसलिए बता रहा हूं कि बहुत सारा डाटा रहता है, सारे डाटा को दिमाग में रखना भी जरूरी नहीं है, ठीक है। हाँ, बट नीति आयोग कब आया, ठीक है जी, ये आपका 1 जनवरी 2015 को। उससे पहले प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया था। नीति आयोग भी और प्लानिंग कमीशन दोनों ही non constitutional non statutory body है। नीति आयोग का जो प्लान था ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान, जो कि 2012 से 17 तक था, वो कंटिन्यूड रहा। 17 के बाद कोई फाइव ईयर प्लान नहीं आया, ठीक है जी। और ये मैंने आपको बता दिया है। चलिए, NITI Aayog and WIPO to build joint program towards innovation, entrepreneurship and IP for global south. So WIPO क्या है? वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन। तो स्कूल के बच्चों को, लोगों को इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के बारे में जागरूक करना, ठीक है, ये इसका आइडिया है। अवेयरनेस क्रिएट करना आईपीआर राइट्स का, ये क्या होता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। किताब लिखी तो किताब में फॉर एग्जांपल किताब में आपने लिखी तो ये एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी हो गया। ये जो वीडियो रिकॉर्ड हो रही है ये भी एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है parcham Classes का, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको समझिए कि ये है, या किसी कंपनी का लोगो होता है, ठीक है, ये ये है, ये भी एक तरीके से इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी मतलब कॉपीराइट है इस पे। तो ये सारी चीजें, ट्रेडमार्क, पेटेंट्स, ठीक है, ये सारी चीजें इसमें आती हैं। चलो नेक्स्ट है all government buildings to be solarised by 2025। ये काफी कह लीजिए बड़ा स्टेप होने जा रहा है। So Tata Power Renewable Energy Limited and NHPC Renewable Energy Limited ने एक समझौता साइन किया कि जितनी गवर्नमेंट बिल्डिंग्स होंगी, ठीक है, ठीक है, ये गवर्नमेंट बिल्डिंग्स जो हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की, states and union territories, so roof top solar project लगाया जाएगा, ठीक है। रूफ टॉप सोलर प्रोजेक्ट मतलब कुल मिला के जो सरकारी बिल्डिंग्स हैं उनको इंडिपेंडेंट कर दिया जाएगा, मतलब उनको एक तरीके से वो सोलर एनर्जी युक्त हो जाएंगी। अब इसमें जो पीएम सूर्य घर योजना की बात की जा रही है, इसमें है क्या? इसमें आप अपने घर में जो है 300 यूनिट बिजली फ्री मिलेगी, बट कंडीशंस अप्लाई कि आप अपने घर में सोलर पैनल्स लगवाएंगे। पचहत्तर हजार करोड़ का इसमें इन्वेस्टमेंट सरकार के द्वारा है। एक करोड़ घरों में ये सोलर पैनल्स लगाने का टारगेट रखा गया है। Pan pan India roll out of UWIN portal soon, ठीक है जी। ये यूविन जैसे कोविन प्लेटफॉर्म था, हमने कोविड के समय पर वैक्सीनेशन लगवाई, ऑनलाइन एक प्लेट प्लेटफॉर्म था, उसमें पूरा हमारा सर्टिफिकेट आ जाता था कि हाँ जी नाम ये है, आपने यहाँ पर वैक्सीनेशन लगवा ली, आपकी वैक्सीनेशन डन है। हम वो सर्टिफिकेट दिखाते थे जहां पे भी जाते थे, बहुत जगह वो मैंडेटरी हो गया था।
अब जो है ये जो यूविन पोर्टल है, ठीक है, यूविन पोर्टल वैक्सीनेशन का पोर्टल है, ऐसी बच्चों का पोर्टल है, ये बहुत सारे जगह पर हो रहा है ऑलरेडी, मतलब बड़े शहरों में कि अगर आप बड़े शहरों में आएंगे तो बड़े शहरों में बच्चों का पूरा वो रहता है कि हाँ जी इस दिन बच्चे का जन्म हुआ, इस दिन के बाद ये दिन ये वैक्सीन लगी, ठीक है, पूरा का पूरा रिकॉर्ड होता है, मतलब और उसके बाद कब उसको सर्दी जुकाम बुखार सब हुआ, पूरा का पूरा एक ट्रैक रिकॉर्ड है। तो वैसे ही पूरे इंडिया लेवल पर इस चीज को लेकर आना एक पोर्टल के थ्रू। अब आपको वो बुक वैक्सीनेशन वाली ले जाने की जरूरत नहीं, सारा का सारा चीजें ऑनलाइन रहेंगी, उसमें पूरा का पूरा डाटा रहेगा। इससे क्या है, पूरे एक व्यक्ति का मतलब फ्यूचर के लिए भी पूरा का पूरा हेल्थ रिकॉर्ड तैयार हो जाएगा। उससे ये पता, मतलब कल को फ्यूचर को किसी व्यक्ति को कोई बीमारी होती है तो उसको डायग्नोज करना आसान हो जाएगा, ठीक है, that is the idea यहाँ पर। चलिए, so children up to the age of six year pregnant mothers are registered on UWIN और upon registration records of 25 shots given to a child, तो जितनी सारी वैक्सीन है उसका पूरा ट्रैक रिकॉर्ड होगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका centre deny special category status to Bihar, ठीक है जी, बजट आया, स्पेशल कैटेगरी स्टेटस की डिमांड थी आंध्र प्रदेश और बिहार दो, वैसे बहुत सारे लोगों ने क्रिटिसाइज भी किया कि जी ये जो बजट था वो बहुत ज्यादा स्पेशल पैकेज दिया गया, स्पेशल कैटेगरी स्टेटस नहीं दिया गया। स्पेशल पैकेज का मतलब क्या, अलग से हम पैसा दे रहे हैं आपको क्योंकि आपके यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने की जरूरत है। जैसे आंध्र प्रदेश की जो कैपिटल थी हैदराबाद, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की ज्वाइंट कैपिटल थी पहले दस साल के लिए, वो कंप्लीट हो गया टाइम पीरियड, वो हमने लास्ट मंथ के सेशन में पढ़ा भी था। अब अमरा प्रैक्टिकली अगर हम देखें आंध्र प्रदेश के पास कोई कैपिटल ही नहीं है टेक्निकल सेंस में, तो अमरावती को डेवलप करना चाहते हैं तो अमरावती को डेवलप करने के लिए बहुत पैसा चाहिए, और भी एक स्टेट की कैपिटल को डेवलप करना it requires a huge investment. Similarly Bihar में तो ये जो है पैकेज दिया गया, स्पेशल कैटेगरी स्टेटस नहीं दिया। अब ये स्पेशल कैटेगरी स्टेटस होता क्या है, देखो स्पेशल कैटेगरी स्टेटस जो है ये गाडगिल फॉर्मूला है, यहां पर मैं आता हूं। सो गाडगिल कमेटी ने ये फॉर्मूला दिया था, ये मैंने एक सेशन में पहले भी डिस्कस किया था मंथली सेशंस में। इसमें स्पेशल असिस्टेंस दिया जाता है, मतलब ऐसे समझो कि दो तरीके के प्रोग्राम होते हैं, एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है, एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम होती है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है जिसमें government hundred, central government hundred percent funding करती है। एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम होती है जिसमें सेंटर और स्टेट मिलकर फंडिंग करते हैं किसी प्रोजेक्ट के लिए, स्कीम के लिए। अब जो स्पेशल कैटेगरी स्टेटस है जिन राज्यों को मिला हुआ है, उसमें क्या होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट का जो परसेंटेज है फंडिंग का वो बढ़ जाता है, लाइक अप टू नाइंटी परसेंट तक चला जाता है, ठीक है। जैसे बहुत सारी schemes में आप देखेंगे फिफ्टी फिफ्टी का रेशो है, सिक्सटी फोर्टी का रेशो है, सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव का रेशो है। स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स में नाइंटी टेन का रेशो है, ninety percent central government, ten percent state government. इसके अलावा भी इनको बेनिफिट दिया जाता है। अब आप पूछेंगे ऐसा बेनिफिट क्यों दिया जाता है, भाई क्या रीजन है, ऐसा क्या क्या खास है उनमें? खास ये है कि या तो वो हिली स्टेट्स हैं, ठीक है, पहाड़ी इलाके हैं, नॉर्थ ईस्ट के इलाके हैं जहां पर रेवेन्यू के सोर्सेस कम है, ठीक है, उनके पास पैसे के सोर्सेस कम है, तो उनको अलग से सरकार जो है एक तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट फंड कर रही है, ठीक है। तो वो या फिर बॉर्डर एरियाज हैं, ठीक है, तो उनको एक स्पेशल कैटेगरी स्टेटस में रखा गया, मतलब वो स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स हैं। बट सरकार ने कहा कि जी नहीं, बिहार और आंध्र प्रदेश उसमें नहीं आता है। तो ये मैंने काफी डिटेल में आपको जो जो मेन पॉइंट्स है वो सारे इसमें बता दिए हैं, ठीक है। रिकमेंडेशन फिफ्थ finance कमीशन, ठीक है, जम्मू कश्मीर uh, को दिया गया, आसाम नागालैंड को 1969 में दिया गया, ठीक है। गाडगिल कमेटी ने ये बात कही, इसमें आप देख सकते हैं जम्मू कश्मीर, हिमाचल, उत्तराखंड, सिक्किम और नॉर्थ ईस्ट के राज्य, ठीक है, बाकी राज्यों में नहीं है। धीरे धीरे रिसेंटली जो फोर्टीन्थ finance कमीशन है, फोर्टीन finance कमीशन ने तो ये भी कहा कि स्पेशल कैटेगरी स्टेटस होना ही नहीं चाहिए, except for the north east and three hill states, ठीक है, तो उनमें होना चाहिए और स्पेशल पैकेज दे दो आप, मतलब कि हाँ भाई कि आप ये काम है इसके लिए हम आपको अलग से पैसा दे रहे हैं, ठीक है। इसके बेनिफिट्स क्या क्या हैं, जैसे मैंने आपको बताया 90% ये सारी कहानी मैंने आपको बता दी। चलिए आगे चलते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने स्पेशल लोक अदालत जो है लॉन्च करी, ठीक है जी। मकसद क्या है, लोक अदालत क्या है, स्पेशल लोक अदालत या लोक अदालत क्या होता है, एक ऑल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मेथड है जिसमें केसेस को सॉल्व किया जाता है कॉम्प्रोमाइज म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पर, ठीक है जी। So pending in the court, pre litigation stage में है, settled compromise amicably, statutory status दिया गया, legal service authority act, national legal services authority act 1987, ठीक है जी, जिसमें डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और नेशनल लेवल पर लोक अदालत कंडक्ट की जाती हैं। और पर इसमें कुछ इंपॉर्टेंट ये है, दो तीन चीजें इंपॉर्टेंट हैं। क्या है, एक तो इसका जो जो भी डिसीजन होता है वो डिसीजन सिविल कोर्ट का डिसीजन मान, माना जाता है, क्रिमिनल केसेस इसमें नहीं जाते हैं, ठीक है। दूसरा चीज ये है कि ये फाइनल और बाइंडिंग होता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि फिर आप कहेंगे नहीं जी मैं तो सेटिस्फाइड नहीं हूं, मैं अब दोबारा कोर्ट जाऊं, कह रहे बिल्कुल फुल एंड फाइनल है, फिर फायदा क्या, ठीक है, सारी इतनी कहानी करने का। अच्छा, अब जो है shall not be settled in Lok Adalat, come not compoundable. Compoundable offences वो होते हैं जो फाइन देके आप छूट सकते हैं, मतलब जो सीरियस नेचर के ऑफेंसेस नहीं होते हैं उनको कंपाउंडेबल ऑफेंसेस कहा जाता है सिंपल भाषा में। नॉट कंपाउंडेबल कौन से हो गए, जिनमें सजा होती है, जो थोड़ा सीरियस नेचर के हैं, तो उनको नहीं रखा जाता है इसमें लोक अदालत में। मतलब जो जो कह लो कि आपने बिल पे नहीं किया, ठीक है, इस तरीके के ये जो केसेस हैं उनको निपटा, उसका निपटारा किया जाता है लोक अदालत में। नेशनल जल जीवन मिशन अचीव्स, या फिर जो थोड़े बहुत मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स होते हैं। National Jal Jeevan Mission achieves historic milestone of providing tap water connections to 15 crore rural households across the country. तो जल जीवन मिशन ने जो 3 करोड़ से लेकर 15 करोड़ में 5 साल में 15 करोड़ घरों तक जो है पानी पहुंच गया है, uh, नल से जल, ठीक है जी। So every rural home, the mission was announced in 2019 with the aim to provide tap water supply to every rural home by 2024.
टिल 25 july 2024 आठ राज्य और तीन यूनियन टेरिटरीज हैं जिनमें 100% कवरेज हो गया है आपका। नेक्स्ट आपका राष्ट्रपति भवन में जो नाम बदला गया है, दरबार हॉल और अशोक हॉल की जगह जो है नाम रखा गया है। दरबार हॉल का नाम रखा गया है गणतंत्र मंडप और अशोक जो है हॉल का नाम रखा गया है अशोक मंडप। नाम दरबार से क्या दिक्कत है? देखिए दरबार जो है जनरली एक फीलिंग देता है जो जैसे राजा महाराजा के समय पर होता था, राजा का दरबार है, ठीक है। फिर अंग्रेजों ने भी इस कंटिन्यू रखा इस टर्म को दरबार। तो ये सीधा सीधा इस चीज को शो करता है कि काइंड ऑफ कि राजा है, राजा के दरबार में आप जा रहे हैं। डेमोक्रेसी आ चुकी है, गणतंत्र आ चुका है, ठीक है, कोई यहाँ राजा वाला सिस्टम नहीं है, लोगों की सरकार है। तो इसलिए थोड़ा सा उस चीज को बेसिकली उस माइंडसेट को शिफ्ट करना, ठीक है। तो गणतंत्र मंडप और अशोक हॉल को अशोक मंडप का नाम यहाँ पर दिया गया है, ठीक है जी। Ashoka connotes free from all sufferings. Last year जो मुगल गार्डन था उसको नाम दिया गया था अमृत उद्यान, ठीक है, अमृत उद्यान। और जो राजपथ है, राजपथ की जगह Kartavya Path, again mindset shift. Okay, next आपका Prime Minister Modi to visit Kargil on the occasion of twenty fifth Kargil Vijay Diwas, ठीक है जी, सिल्वर जुबली कह लीजिए। और first blast of strategic Shinkun La project, तो यहाँ पर on the occasion of twenty fifth Kargil Vijay Diwas और शिंकुन ला प्रोजेक्ट जो है ये भी यहाँ पर इनॉग्रेट किया गया, ठीक है। Commence the construction work for this. और ये क्या करेगा शिंकुन ला प्रोजेक्ट? ये दुनिया का सबसे हाईएस्ट टनल प्रोजेक्ट होने वाला है। ये लेह के साथ कनेक्टिविटी बनाएगा। इसका इसका एक थोड़ा स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस समझ लो। देखो अभी क्या है कि अगर आपको लद्दाख जाना है, मेनली क्या है आपके पास कश्मीर के थ्रू रूट है, ठीक है। अब आप चाहते हैं हिमाचल प्रदेश के थ्रू भी आपका रूट बने, क्योंकि कल को अगर टू फ्रंट वॉर की सिचुएशन आती है, ठीक है, एक तरफ पाकिस्तान और चाइना हमला करता है, तो यहां से लॉजिस्टिक्स को, कश्मीर के थ्रू लॉजिस्टिक्स को पहुंचाना माइट भी मुश्किल इन सर्टन सर्कमस्टांसेस। तो ऐसी सिचुएशन ना हो कि लद्दाख तक हम अपनी लॉजिस्टिक्स या अपनी फोर्सेस को ना पहुंचा पाए, ठीक है। तो ये एक ऑल्टरनेटिव काइंड ऑफ रूट तैयार किया जा रहा है, ठीक है। I hope you got the point. तो ये हो गया आपका 4.1 किलोमीटर लॉन्ग ट्विन टनल, ठीक है, 15,000 की फीट पे होगा और ऑल वेदर कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा। It will be the highest tunnel in the world, ठीक है। जब ये कंप्लीट हो जाएगी it will be the highest tunnel. Next आपका कारगिल विजय दिवस रजत जयंती silver jubilee and commemorative postage stamp to silver jubilee of Kargil Vijay Diwas. 25 साल पूरे हुए, ठीक है, तो इसकी अपने आप पूरी पूरी कहानी है, ठीक है, इस पे हम नहीं जाएंगे। Kargil Vijay Diwas, several BJP led states announces job quotas for Agniveers, ये भी मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं। जैसे हरियाणा सरकार ने कहा है कि हम 10% हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन रखेंगे अग्निवीर्स के, ठीक है, जो भी अग्निवीर्स होंगे उनको जॉब मिलेगी हरियाणा गवर्नमेंट में, खासकर ग्रुप सी जो जॉब्स हैं।
ठीक है जी, सेवनटीन एंड हाफ से लेकर 21 तक अग्निवीर जाते हैं, उसके बाद जो है 25% रिटेन रखे जाएंगे, 75% को वापस भेजा जाएगा। उनको फर्दर सीएपीएफ कह रहा है कि हम देंगे जॉब, स्टेट गवर्नमेंट्स कह रहे हैं हम देंगे जॉब्स। ठीक है, ICAR Indian Council of Agriculture Research Foundation and Technology Day celebration in New Delhi. ठीक है जी, तो यहां पर 100 दिन 100 वैरायटीज, 100 दिन 100 टेक्नोलॉजीज, वन साइंटिस्ट वन प्रोडक्ट। नाम से क्लियर है कि आप फोकस कर रहे हैं कि हर ज्यादा वैरायटीज पर फोकस किया जाए, हर साइंटिस्ट को एक वैरायटी दी जा रही है, 100 दिन में 100 वैरायटीज पे काम हो, रिसर्च हो, हर साइंटिस्ट को एक प्रोडक्ट असाइन किया जाएगा, उस पर वो रिसर्च करें ताकि हम एग्रीकल्चर में रिसर्च को इंप्रूव कर सकें। Government to celebrate fourth anniversary of new education policy. ठीक है जी, सो ये जो आपका नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, कई बार हम इसको न्यू एजुकेशन पॉलिसी भी कहते हैं, uh, भारतीय शिक्षा समा, uh, समागम न्यू दिल्ली में, तो 4 साल इसके पूरे हो गए, 2020 में ये आया था। नेक्स्ट आपका National Film Development Corporation and Netflix India launched voice box initiative. देखो बहुत सारी मूवीज डब होती हैं, ठीक है, साउथ इंडियन मूवीज हैं हिंदी में डब होती हैं, इंग्लिश मूवीज हिंदी में डब, और अलग अलग लैंग्वेजेस में। तो ये जो डबिंग आर्टिस्ट हैं या कह लो कि वॉइस ओवर आर्टिस्ट कहा जाता है इनको, वॉइस ओवर आर्टिस्ट जो है ये भी अपने आप में कह लीजिए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी है। तो यहाँ पर नेटफ्लिक्स और नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन जो कि एक पीएसयू है, सरकारी कह लीजिए एंटरप्राइज है, वो जो है यहाँ पर अब वॉइस ओवर आर्टिस्ट को अपस्किल करेगा। इंग्लिश, हिंदी, मराठी, बंगाली, मलयालम, तमिल, तेलुगु, गुजराती, ठीक है जी, सात मेजर सिटीज में इनकी वर्कशॉप्स होंगी। मकसद क्या है कि वॉइस ओवर आर्टिस्ट को अपस्किल किया जाए। इसमें 50% महिलाएं रहेंगी।